Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो गाइज आज हम कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं? तो एक टॉपिक है tax audit and ethical compliances. ये गाइज जो टॉपिक है ना, ये पहले इनकम टैक्स में नहीं हुआ करता था। TAX AUDIT का टॉपिक है तो ये ऑडिट में हुआ करता था, but under the new syllabus this topic is introduced in the taxation. तो ये आपका DIRECT TAX का पेपर है, उसमें ये टॉपिक इंक्लूड किया है। तो दैट इज TAX AUDIT. आपने ऑफिस में वगैरह देखा होगा three C B, three C D, three C A, ऐसे फॉर्म्स आपने कहीं ना कहीं सुने होंगे ऑफिस में। तो उससे रिलेटेड है वो आज अपन इस टॉपिक में सीखने वाले हैं। क्वेश्चन ये आता है कि सर एग्जाम के लिए वेटेज कितना रहेगा इस टॉपिक का? तो जो इंस्टीट्यूट ने वेटेज दे रखा है पूरे सिलेबस का, तो उसके हिसाब से आई फील that तीन मार्क का क्वेश्चन आ सकता है। थ्री मार्क्स है वो थ्री मार्क्स का वेटेज हो सकता है, मींस टू टू फोर मार्क्स है उसके बीच में इस टॉपिक का वेटेज हो सकता है करके। ठीक है, चलिए तो चालू करते हैं। सबसे पहली चीज ये कि TAX AUDIT सर किसको करानी पड़ती है? तो TAX AUDIT जो होती है वो आपके सेक्शन 44 एबी में होती है। अपन ने पीजीबीपी टॉपिक में पढ़ा था। तो पीजीबीपी में आपको याद रहेगा तो एक सेक्शन पढ़ी थी 44 AB. 44 AB is a compulsory audit of books of accounts. ये TAX AUDIT करानी पड़ती है। किसको करानी पड़ती है? तो देखिए सबसे पहली चीज तो ये TAX AUDIT जो करानी पड़ती है, तो TAX AUDIT रिपोर्ट कब तक फाइल करनी पड़ती है? ये चार्टर्ड अकाउंटेंट फाइल करता है, और चार्टर्ड अकाउंटेंट कब तक फाइल करता है? At least one month before the due date of return filing. तो आपका जो रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट है वो अगर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर है तो आपको थर्टीएथ सितंबर तक TAX AUDIT करनी रहती है। और रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट अगर थर्टीएथ नवंबर है तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक आपको TAX AUDIT रिपोर्ट है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट फाइल करेगा। तो देखिए क्या लिख दे रखा है। Following person are required to furnish the audit report by one month before the due date of filing of ROI under section 139(1) in the prescribed form. Form होते हैं three C A, three C B and three C D. अब ये कहां three C A, three C D लगता है, कहां three C B, three C D लगता है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ऑडिट किसको करानी पड़ती है? तो सबसे पहले अगर अपन बात करते हैं स्पेसिफाइड प्रोफेशंस की, अगर आप प्रोफेशनल्स हो, प्रोफेशनल में कौन-कौन आता है? तो मैं आपको बताऊं, प्रोफेशनल का मैंने वहां पे डेफिनेशन बताया था मेल फिट को करके। एम का मतलब मेडिकल प्रोफेशन, ए का मतलब अकाउंटेंसी करके, ठीक है, एल का मतलब लीगल, ई का मतलब इंजीनियरिंग, एफ का मतलब फिल्म आर्टिस्ट, आई का मतलब इंटीरियर डेकोरेटर, टी का मतलब टेक्निकल कंसल्टेंसी एंड सीए का मतलब कंपनी सेक्रेटरी। मेल फिट को, सीओ मींस कंपनी सेक्रेटरी। तो वो तुम्हारे प्रोफेशन की कैटेगरी में आते हैं। और प्रोफेशन के केस में गाइस अगर इस साल का आपका ग्रॉस रिसिप्ट जो है ना, वो ग्रॉस रिसिप्ट आपका 50 लाख रुपए से ज्यादा हो गया तो आपको ऑडिट करानी रहेगी। ग्रॉस रिसिप्ट आपका 50 लाख रुपए को क्रॉस कर गया प्रोफेशंस के केस में तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। लेकिन अगर बात करते हैं बिजनेस की तो क्या होगा? तो बिजनेस के केस में मैं आपको बताऊं, आपका टर्नओवर या ग्रॉस रिसिप्ट 1 करोड़ से ज्यादा है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। आपका टर्नओवर या ग्रॉस रिसिप्ट है वो 1 करोड़ से ज्यादा टर्नओवर है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। लेकिन एक चीज समझना, आपको पता है मैंने आपको बताया था निर्मला सीतारमण जी चाहती है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट का काम कम हो जाए।
तो निर्मला सीतारमण जी ने क्या किया, यहां पे ये 1 करोड़ का जो लिमिट है ना, इस 1 करोड़ के लिमिट को बढ़ा के 10 करोड़ कर दिया। लेकिन 10 करोड़ का लिमिट तब लगेगा जब दो कंडीशन सेटिस्फाइड होगी। पहली कंडीशन ये कि इस साल में जितनी भी टोटल रिसिट है ना, उस रिसिट में आपकी कैश रिसिट है वो 5% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। एंड इस साल में जितने भी टोटल पेमेंट्स है उन पेमेंट्स में आपका जो कैश पेमेंट है वो 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई तो आपको बिजनेस के केस में ऑडिट की जो लिमिट है वो 1 करोड़ की जगह कितना हो जाएगा, 10 करोड़ हो जाएगा। बिजनेस के केस में आपका जो लिमिट है वो कितना हो जाएगा, 1 करोड़ की जगह आपका 10 करोड़ है वो हो जाएगा। तो देखिए क्या दे रखा है, in case of the business the turnover limit shall be the 10 crore instead of the 1 crore if cash receipt out of the total receipt is up to 5% during the previous year and cash payment out of the total payment is up to 5% during the previous year. Means आपके टोटल जितने भी रिसीट्स है, रिसिट मतलब not only business receipt, all type of receipt, total receipt में जो कैश रिसिट है वो अप टू 5% होना चाहिए एंड टोटल पेमेंट्स में आपका जो कैश पेमेंट है वो अप टू 5% होना चाहिए, 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो उस पर्टिकुलर केस में आपका ये लिमिट जो ऑडिट का है ये 1 करोड़ की जगह आपका 10 करोड़ का लिमिट हो जाएगा। लेकिन यहां पे क्लेरिफिकेशन दिया निर्मला सीतारमण जी के ने कि यहां कैश का मतलब क्या। तो एक चीज समझना, अगर कोई ऐसा चेक है डीडी है which is not a account payee cheque shall be treated as cash only, जैसे बियरर चेक है तो बियरर चेक जो होता है वो बियरर चेक के केस में बेटा ये आपका कैश ही है। ऐसा नहीं बोलोगे बियरर चेक कैश कैसे हुआ, नहीं, बियरर चेक है वो आपका क्या है, कैश है। क्रॉस चेक है वो भी आपका कैश हो जाएगा। सिर्फ अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट या any mode of electronic clearing system है उसके थ्रू पेमेंट होता है तो वो तुम्हारा अदर देन कैश है। अदरवाइज अगर बियरर चेक है as well as the cross cheque है वो भी आपका as a equal to cash माना जाएगा। अब एक और चीज समझना, कुछ ऐसे स्पेशल केसेस और है जिसमें आपको ऑडिट करानी रहेगी। कहां पे? सबसे पहला, assessee claiming the lower income under section 44 AD and 44 ADA and assessee का net taxable income is more than basic exemption. Guys, you know that 44 AD में कितना आपको प्रॉफिट बताना पड़ता है, तो आपका जो भी टर्नओवर होता है उसका 6% या 8% बता सकते हैं एंड 44 एडीए में आप 50% बता सकते हैं। तो अगर आप इतना टर्नओवर का आपका जो बिजनेस टर्नओवर है उसका अगर इतना आप जो है वो अपना पीजीबीपी का इनकम बताते हैं तो दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आप उससे कम बताते हैं एंड आपका जो नेट टैक्सेबल इनकम है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो उस पर्टिकुलर केस में भी आपको 44 एबी में ऑडिट करानी रहेगी। उसके साथ साथ में एक और चीज समझना, assessee claiming lower income under section 44 AE, 44 BB and 44 BBB। 44 AE कौन सा रहता है? वो transporter, you know that transporter के पास में अगर ट्रांसपोर्टर है और वो ट्रांसपोर्टर के पास में 10 से ज्यादा व्हीकल नहीं है और वो हैवी व्हीकल्स अदर व्हीकल में पता है प्रिजम्पटिव बेसिस पे इनकम निकालते हैं, तो अगर आप उससे कम बताना चाहते हैं तो फिर आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। या फिर आप 44 बीबी एंड 44 बीबीबी, ये आपको याद है 44 बीबी एंड बीबीबी कौन सा था? 44 बीबी मैंने आपको बताया था, वो पता है रिग मशीन वगैरह ऑयल निकालते हैं तो उसके लिए अगर मशीनरी वगैरह देते हैं उसमें 10% आपको पीजीबीपी का इनकम नॉन रेजिडेंट को बताना पड़ता है। एंड 44 ट्रिपल बी कौन सा होता है? वो टंकी प्रोजेक्ट। अगर मान लो सिविल कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वगैरह टंकी प्रोजेक्ट है तो नॉन रेजिडेंट को अपना 10% पीजीबीपी का इनकम बताना पड़ता है। अगर आप उससे कम बताते हो तो फिर आपको ऑडिट करानी पड़ेगी अंडर सेक्शन 44 एबी। अब एक और चीज समझना, 44 एबी में आपको ऑडिट कब नहीं करानी है। सबसे पहली चीज, अगर कोई पर्सन ऐसा है जो इनकम अपना डिक्लेयर कर देता है 44 एडी एडीए में, तो 44 एडी एडीए में अगर आप अपना इनकम डिक्लेयर करते हैं तो आपको ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है, even your turnover is more than 1 crore, because you know that आपको पता रहेगा। तो 44 एडी में आपको पता है 2 करोड़ तक का टर्नओवर है तो 44 एडी ले सकते हो, बट यहां पे तो सर 1 करोड़ का लिमिट है, तो भी अगर वहां 2 करोड़ तक का आपका टर्नओवर है एंड आप 44 एडी लेते हो, और कहीं कहीं पे तो 3 करोड़ भी आ गया है वहां पे 44 एडी में, तो अगर आप 44 एडी लेते हो या 44 एडीए लेते हो तो उस पर्टिकुलर केस में आपको बेटा ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है। और दूसरी चीज, अगर कोई भी जो शिपिंग कंपनी है, नॉन रेजिडेंट शिपिंग कंपनी या नॉन रेजिडेंट जो एयरक्राफ्ट कंपनी है, उनको अपना ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उनके लिए पता है 44B एंड 44 BBA मैंडेटरी सेक्शन है। मींस उनको जो भी पैसा मिलता है उसका 7.5% एंड 5% है वो पीजीबीपी का इनकम बताते थे, तो उनके लिए वो मैंडेटरी सेक्शन है। अब एक बात समझना, अगर आप ऑडिट नहीं कराते हो तो क्या होगा, पेनल्टी लगेगी। पेनल्टी लगती है 271 बी में। तो ये देखो, ये एक एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आ सकता है कि अगर आपने ऑडिट करानी थी और ऑडिट नहीं कराई तो पेनल्टी कितना लगेगा। तो पेनल्टी लगेगा वो कितना लगेगा, या तो हाफ परसेंट ऑफ टर्नओवर और ग्रॉस रिसिप्ट और 1,50,000 विच एवर इज लोअर है, उतने का आपको पेनल्टी लग जाएगा। हम लोग नॉर्मली क्लाइंट को क्या बोलते हैं कि 1.5 लाख का पेनल्टी लगता है, 1.5 लाख का पेनल्टी लगता है, बट एग्जैक्टली 1.5 लाख नहीं है, आइदर टर्नओवर का 0.5% और 1,50,000 विच एवर इज लोअर है उतना आपका पेनल्टी लग जाएगा। चलिए अब एक और चीज समझना, मैं ये 44 एडी और 44 एडीए है ना, इसको आपको एक बार थोड़ा रिवाइज कराना चाहूंगा आपकी बुक से। तो आप एक काम करिए, पीजीबीपी में आ जाइए एक बार, आप लोग एक बार पीजीबीपी में आ जाइए। तो मैं आपको ये दो सेक्शन 44 एडी और एडीए, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, तो आप एक बार 44 एडी और 44 एडीए में आ जाइए।
यस, अब देखो 44 एडी जो सेक्शन है उसको क्विकली रिवाइज करा रहा हूं मैं आपको। तो 44 एडी जो सेक्शन है, 44 एडी ए एडी इधर देख ऐसा वाला 44 एडी, 44 एडी सेक्शन क्या बोलती है, प्रिजम्पटिव बेसिस पे आप बिजनेस का इनकम बता सकते हो। ये सेक्शन किस पे लगती है, resident individual, resident HUF, resident partnership firm other than LLP, और वो टेन डबल ए या एटीआईए से एटीआरआरबी के डिडक्शन नहीं ले रहे हो। एक और चीज समझना, 44 एडी सेक्शन है ना, वो सिर्फ बिजनेसेस के केस में लगती है। उसमें अगर आप 44 एई वाला बिजनेस है ट्रांसपोर्टर का तो नहीं लगेगा, या फिर एजेंसी बिजनेस है तो नहीं लगेगा, या फिर कमीशन एंड ब्रोकरेज का बिजनेस है तो नहीं लगेगा। आपका कमीशन या ब्रोकरेज का इनकम है या एजेंसी बिजनेस का इनकम है या फिर 44 एई का बिजनेस है, तो उस पर्टिकुलर केस में ये सेक्शन का बेनिफिट आप नहीं ले सकते। और ये सेक्शन तभी लगती है जब आपका टर्नओवर या ग्रॉस रिसिट है वो अप टू 2 करोड़ है। टर्नओवर और gross receipt is up to 2 crore. लेकिन एक बात बताऊं, यहां पे एक अमेंडमेंट आया है और यह अमेंडमेंट आपको ध्यान रखना है, याद रखना है। अब एक बात समझना, यहां पे लिमिट क्या है, टर्नओवर की लिमिट अप टू 2 करोड़ है, तो आप ये सेक्शन का बेनिफिट ले सकते हो 6% 8%। लेकिन गाइस यहां पे ये लिमिट 3 करोड़ हो जाएगी एक केस में। कब, देखिए क्या दे रखा है, where amount received during the previous year, means आपको जो अमाउंट रिसीव्ड हो रहा है प्रीवियस ईयर के अंदर अंदर और जो कैश में रिसीव्ड हो रहा है वो 5% से ज्यादा नहीं है टोटल टर्नओवर के या ग्रॉस रिसिप्ट के, तो उस पर्टिकुलर केस में ये जो लिमिट है ना टर्नओवर की आपकी 3 करोड़ अप्लाई हो जाएगी इंस्टेड ऑफ द 2 करोड़। तो देखो मैंने क्या बोला, ये सेक्शन 44 एडी की कब लगती है, जब आपका जो टर्नओवर है वो 2 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए, it should be up to 2 crore within the limit of the 2 crore. But guys instead of 2 crore you can take the limit of the 3 crore. 3 crore तक इस सेक्शन का बेनिफिट ले सकते हैं। कब, अगर आपको प्रीवियस ईयर में जो कैश रिसीव हुआ है टर्नओवर का 5% से कम है। यहां पे सिर्फ रिसीव की कंडीशन है, पेमेंट वेमेंट की कंडीशन नहीं है, और वो भी टर्नओवर का। तो जो भी आपका टोटल टर्नओवर है उसका जो कैश में रिसीव हुआ है इस साल में टर्नओवर, वो अगर अप टू 5% है, within the limit of 5% है, तो ये लिमिट आपका कितना हो जाएगा, 3 करोड़ हो जाएगा इंस्टेड ऑफ द 2 करोड़। अब एक और चीज समझना, उसके बाद में आपका 8% बताना है, बट अगर आपका टर्नओवर रिकवर होता है up to the due date of return filing by account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको 8% की जगह कितना बताना है, 6% बताना है। उसके बाद में यहां पे एक सेक्शन 44 एडीए है। 44 एडीए क्या बोलती है, देखो 44 एडा, 44 एडीए क्या बोलती है कि अगर आप प्रोफेशनल हो और प्रोफेशनल हो और आपका जो ग्रॉस रिसिप्ट है वो अप टू 50 लाख रुपीस है, तो आपको ग्रॉस रिसिप्ट का 50% पीजीबीपी का इनकम बताना है।
लेकिन इसमें भी एक अमेंडमेंट हुआ है कि गाइस आपकी जो टोटल ग्रॉस रिसिप्ट है ना, उसमें प्रीवियस ईयर में जो ग्रॉस रिसिप्ट रिसीव हुआ वो within the limit of the 5% है, तो गाइस यहां 50 लाख की जगह आपका 75 लाख आ जाएगा। अगर आपको जो रिसीव हुआ वो विद इन द 5% है टोटल ग्रॉस रिसिप्ट के, ग्रॉस रिसिप्ट का जो ग्रॉस रिसिप्ट आपका उसका जो कैश रिसीव हुआ है प्रीवियस ईयर में वो within the limit of the 5% है, अप टू 5% है, तो बेटा यहां 50 लाख की जगह आपका 75 लाख है वो हो जाएगा। चलिए अब एक और चीज समझना, चलो अपन एक काम करते हैं, सीधा क्वेश्चन पे चलेंगे, बिकॉज यहां पे इस पर्टिकुलर टॉपिक में आपको कितना पढ़ना है जो कॉम्पैक्ट में दे रखा है वो, अब इतने सारे क्लॉजेज है वो सब क्लॉजेज आपको याद होने वाले नहीं है, बट आप डीटी से थोड़ा थोड़ा लिंक करके देखोगे समझ में आ जाएगा। लेकिन आपको जो इस टॉपिक में जो याद रखना है वो क्या याद रखना है, जो आईसीएआई ने क्वेश्चन दे रखे है और वो एज इट इज क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कंपाइलर में ले रखे है, tax audit and ethical compliance करके टॉपिक है, उसमें मैंने एज इट इज वही क्वेश्चन ले रखे हैं, एज वेल एज आईसीएआई ने कुछ केस स्टडीज आपको और दे रखी है एथिकल प्रैक्टिस से रिलेटेड, कुछ उन्होंने केस स्टडीज दे रखी है, ये 5 केस स्टडीज यहाँ पे दे रखी है, वो अपन देखेंगे करके, ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ में उन्होंने 5 क्वेश्चंस भी दे रखे हैं। अपन क्या करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चंस पे चलेंगे, तो आ जाइए सब लोग क्वेश्चंस पे, आ जाइए सब लोग क्वेश्चंस पे। तो यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है और ये 5 क्वेश्चन है ना, रट्टा मार लो करके, ठीक है। अच्छे से ये 5 क्वेश्चन देख लो, बिकॉज मुझे लगता है पहली बार TAX AUDIT आपके इनकम टैक्स के पेपर में आ रहा है, हो सकता है पांचों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको एज इट इज एग्जाम में मिल जाए। तो चलिए देखिए क्या दे रखा है। सबसे पहला question, all people focus here, आ जाइए सब लोग पहले क्वेश्चन पे और देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोलता है। आ जाइए सब लोग पहले क्वेश्चन पे, पहला क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, Sunlight and Company, a partnership firm, एक पार्टनरशिप फर्म है, engaged in the trading of electronic goods, तो ये इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है। ट्रेडिंग का मतलब ऑब्वियसली बिजनेस कर रहे हैं ये लोग, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का तो प्रोफेशन नहीं है, ये बिजनेस है और पार्टनरशिप फर्म है करके, ठीक है। Has a turnover of 265 lakhs, means 2.65 करोड़ का आपका टर्नओवर है, 2.65 करोड़ का आपका टर्नओवर है। For the financial year 23-24, examine whether the Sunlight and Company is required to get its books of accounts audited mandatorily as per section 44 AB from the information given below. तो जो इंफॉर्मेशन दे रखी है उसके बेसिस पे आपको यह बताना है कि क्या इनको ऑडिट करानी है या ऑडिट नहीं करानी, ऑडिट करानी है या ऑडिट नहीं करानी। अब देखिए दो चीजें हैं एंड उसके बाद उन्होंने लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा है कि would your answer change if the cash receipt indicated in point number 3 is a 13 lakh instead of the 14 lakh. दोनों का अपन आंसर करेंगे।
सबसे पहली चीज तो ये कि सर एक बात बताओ, ऑडिट का लिमिट क्या है? तो मैं बताऊं, अगर कोई भी पर्सन बिजनेस करता है और बिजनेस के केस में उसका जो टर्नओवर है वो वन करोड़ से ज्यादा है तो उसको ऑडिट करानी पड़ेगी, सिंपल सी चीज है। लेकिन गाइस इस वन करोड़ की जगह आपका लिमिट है वो टेन करोड़ आ जाएगा। वन करोड़ की जगह आपका लिमिट टेन करोड़ हो जाएगा। कब? अगर दो कंडीशन सेटिस्फाइड होती है। क्या आपकी टोटल रिसिट जो होगी उस टोटल रिसिट में कैश का रिसिट अप टू फाइव परसेंट होना चाहिए और टोटल जितने पेमेंट्स हुए उसमें जो कैश का पेमेंट है वो विद इन द फाइव परसेंट होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हुई तो आपका जो लिमिट है वो कितना होगा, टेन करोड़ होगा। चलो अपन देखते हैं कि ये लिमिट सेटिस्फाइड हो रही है नहीं। देखिए अब यहां पे सबसे पहला तो टोटल टर्नओवर दे रखा है, तो टोटल टर्नओवर तो यही वाला आपका टू पॉइंट सिक्स फाइव करोड़ ये वाला टर्नओवर है। लेकिन इस साल की टोटल रिसिट कितनी है? तो देखो aggregate of all receipt during the year including amount received for the turnover mentioned in above, मतलब टर्नओवर वगैरह सब मिला के टोटल रिसिट कितनी है, तो आपकी टोटल रिसिट है वो थ्री करोड़ ट्वेंटी फाइव लाख है। अब इसमें देखो कैश का रिसिट कितना है, cash receipt out of one above, इसमें जो आपका कैश का रिसिट जो है out of the one above means जो टर्नओवर था, ये टर्नओवर में से कितना कैश में मिला है, तो यहां पे कैश का रिसिट है वो फोर्टीन लाख है। अब मुझे एक बात बताइए, पहली चीज तो आपकी टोटल रिसिट जो है इसमें क्या कैश का receipt within the five percent limit है या नहीं, विद इन द फाइव परसेंट लिमिट है या नहीं? तो देखिए थ्री ट्वेंटी फाइव का अगर आप फाइव परसेंट करते हैं इट्स कम्स टू सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव, तो आपका जो फोर्टीन लाख है डिवाइड बाय थ्री करोड़ ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो ये आपका फोर पॉइंट थ्री परसेंट हुआ, फोर पॉइंट थ्री परसेंट हुआ। तो भैया पहली कंडीशन तो सेटिस्फाइड होगी कि टोटल रिसिट जितना हुआ है उसमें कैश का रिसिट है वो विद इन द फाइव परसेंट लिमिट है। अब दूसरी कंडीशन क्या है कि cash receipt out of the two above, इन्होंने क्या बोला, cash receipt out of the two above this is inclusive of the figure mention in three above. तो एक बात समझो, ये तो आपका टर्नओवर का रिसिट था फोर्टीन लाख, लेकिन आपकी टोटल कैश की रिसिट है वो सिक्सटीन लाख है। तो एक बात बताओ, मैंने क्या बोला था, टेन करोड़ की लिमिट कब होगी, जब आपके टोटल रिसिट में कैश का रिसिट विद इन फाइव परसेंट होना चाहिए और टोटल पेमेंट में कैश का जो पेमेंट है वो विद इन फाइव परसेंट होना चाहिए। तो मैं बताऊं, यहां पे मुझे फोर्टीन लाख नहीं देखना ना, यहां पे तो मुझे बेटा सिक्सटीन लाख देखना पड़ेगा ना, क्योंकि मेरी जो कैश की रिसिट है वो इतनी है, टर्नओवर सॉरी कैश की रिसिट है हाँ वो सिक्सटीन लाख है, turnover as well as other सब रिसिट मिला के कैश की रिसिट सिक्सटीन लाख है और टोटल रिसिट है वो थ्री ट्वेंटी फाइव है। तो एक बात बताओ, यहां पे sixteen lakh divide by three crore twenty five lakh multiply by hundred, so ये तुम्हारा फोर पॉइंट नाइन टू परसेंट हुआ।
4.92% हुआ, तो विद इन द 5% है। अब एक बात बताओ, aggregate of all payment during the year इतना आपका पेमेंट है और उसमें कैश का पेमेंट 695 है, तो देखो कितना है, 695 डिवाइड बाय 135, 1 करोड़ मल्टीप्लाई बाय 100, तो बेटा ये तो तुम्हारा यहां पे 5.148% हो गया। तो एक बात बताओ, दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हुई। अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होती तो, तो क्या होता कि आपको ऑडिट का लिए लिमिट है वो 10 करोड़ का देखते, लेकिन यहां तो बेटा एक कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है, दूसरी सेटिस्फाइड नहीं हो रही। तो इसके हिसाब से आपका अगर 1 करोड़ से ज्यादा टर्नओवर है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। 1 करोड़ से ज्यादा टर्नओवर है तो आपको क्या करानी पड़ेगी, ऑडिट करानी पड़ेगी। अब एक बात बताओ, लेकिन आपका जो टर्नओवर है वो 2.65 करोड़ है। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि क्या असेसी 44 एडी ले सकता है या नहीं, क्या असेसी 44 एडी ले सकता है या नहीं। एक बात बताओ, 44 एडी कब ले सकता है, जब आपका टर्नओवर है वो अप टू कितना होना चाहिए, 2 crore. But guys this year का अमेंडमेंट है, ये 2 करोड़ की जगह आपका 3 करोड़ देखा जाएगा। अगर आपका टर्नओवर रिसीव हुआ कैश में वो आपके टर्नओवर का 5% से कम है। तो मुझे एक बात बताओ, यहां पे आपका टर्नओवर कितना रिसीव हुआ, तो मैं बताऊं आपका 265 का टर्नओवर में से 14 लाख का टर्नओवर कैश में रिसीव हुआ, 14 लाख का टर्नओवर कैश में रिसीव हुआ, तो 14 lakh divide by 265 total turnover multiply by 100, तो ये तो 5% से ज्यादा है। तो 5% से ज्यादा है तो आप बेटा 44 एडी सेक्शन भी नहीं ले सकते, और 44 एडी नहीं ले सकते, आपका टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है, 10 करोड़ का लिमिट नहीं लग रहा, तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। आपको ऑडिट है वो ऑडिट करानी पड़ेगी, मैंडेटरीली आपको ऑडिट है वो 44 एबी की करानी पड़ेगी। लेकिन दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा, would your answer change if cash receipt indicated in point number third is 13 lakh instead of 14 lakh. A guys, अगर ये 14 लाख की जगह ये 13 लाख होता कैश रिसिप्ट, तो मुझे बताइए 13 लाख होता डिवाइड बाय टर्नओवर आपका कितना है, टर्नओवर इज 265, तो मल्टीप्लाई बाय 100, ये within the limit of the 5% होता। तो एक बात बताऊं, यहां 44 एडी के लिए लिमिट आपकी 3 करोड़ हो जाती और 44 एडी के लिए लिमिट आपकी 3 करोड़ हो जाती, तो अगर आप 44 एडी ले लेते तो फिर आपको ऑडिट कराने की जरूरत नहीं थी, तो फिर आपको ऑडिट कराने की जरूरत नहीं। तो देखो कितना सारा है इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन इतना इजी नहीं है, बहुत सारी चीजें हैं करके, ठीक है। तो पहले आपको देखना है 44 एबी के हिसाब से ऑडिट होगी या नहीं, उसके बाद आपको देखना है कि 44 एडी लग रहा है या नहीं लग रहा है, ये दोनों चीजें आपको देखनी पड़ेगी। तो अब आप इसका आंसर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आंसर में आप देखोगे तो वही वाली चीजें इन्होंने दे रखी है करके, ठीक है, कि भैया आपका रिसिप्ट में कैश रिसिप्ट कितना है और पेमेंट में आपका कैश पेमेंट वगैरह कितना है, वो आप यहां पे देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा करके। अब आप एक काम करिए, मैं आपको 2-3 मिनट का टाइम देता हूं, आप पूरा इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन के आंसर को रीड करिए और रीड करने के बाद आप क्वेश्चन नंबर 2 जो है उस 2 को रीड करिए। ये रीड करने के बाद फिर आप क्वेश्चन नंबर 2 को रीड करिए। यस पीपल, तो चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर 2 पे। तो आपको क्वेश्चन नंबर 1 समझ में आ गया, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 2 बोलता है mister Abhinav Ahuja runs a travel agency business. नाम क्या दे रखा है देखो, ट्रेवल एजेंसी बिजनेस। यहां से समझ में आना चाहिए कि एजेंसी बिजनेस है सिंस 2010, तो एजेंसी बिजनेस है तो 44 एडी नहीं ले सकता। ये आपको पता है एजेंसी बिजनेस, कमीशन ब्रोकरेज वाले बिजनेस एंड 44 एई वाले बिजनेस में 44 एडी नहीं ले सकते करके, तो एजेंसी बिजनेस में 44 एडी तो नहीं ले सकता। His total commission receipt for the previous year 23-24 is 2.87 crore, means 287 lakhs है वो उसका टोटल कमीशन रिसिप्ट है। तो उस केस में इसके बिजनेस का रिसिप्ट, बिजनेस है ये, ठीक है, ये प्रोफेशन में तो आता नहीं, ये बिजनेस है, बट बिजनेस का रिसिप्ट कितना है 2.87 लैक्स।
2.87 crore. The detail of receipt and payment made by him during the previous year 23-24 are as follows. यहां पे रिसिप्ट दे रखी है 15,65,000 है भीम यूपीआई से मिला, 1380 है वो अकाउंट पे ही चेक से मिला, 1335 है वो बियरर चेक से मिला। बियरर चेक का मतलब क्या होता है? कैश में। तो मैं बताऊं, ये तो कैश वाला ही है भाई, ये जो है ये तो इक्वल टू कैश है। उसके बाद तुम्हारा ये वाला 1821 अकाउंट पे ही चेक से मिला, कोई दिक्कत नहीं। 1525 एनईएफटी से मिला, 1672 एनईएफटी से मिला, ये यूपीआई से मिला, ये यूपीआई से मिला, ये एनईएफटी से मिला। एंड गाइस आगे क्या दे रखा है, other aggregate receipt not exceeding 2000 per person on the certain occasion from various customer, out of this receipt of rupees 52,500 are received in the cash. तो इतना रिसिप्ट और मिला अकाउंट पे ही चेक, एनईएफटी एंड यूपीआई से, लेकिन इसमें से 52,500 है वो कैश में मिला। तो 52,500 है वो आपका कैश में मिला करके, ठीक है। और ये आपके पेमेंट्स है। Aggregate all payment made during the previous year is so and so. Amount incurred for expenditure in cash not exceeding 10,000 per person in cash, ये तुम्हारा कैश का पेमेंट है करके, ठीक है। आपसे पूछा है Mister Abhinav contended that he is not required to get his account audited since his turnover does not exceed 3 crore and he is eligible to declare his income as per the presumptive provision as per section 44 AD. Examine the contention, uh, contention of the Abhinav Ahuja. So पहला कंटेंशन तो इसका यही गलत है कि 44 एडी मिलेगा, नहीं मिल सकता, बिकॉज 44 एडी नहीं मिलेगा अगर वो एजेंसी बिजनेस कर रहा है, तो वो एजेंसी बिजनेस कर रहा है, 44 एडी नहीं लगेगा। अब आपको ये देखना है कि जब बिजनेस है तो उसमें ऑडिट होगी या नहीं होगी। ऑडिट के लिए लिमिट क्या है टर्नओवर का, ग्रॉस रिसिप्ट का, that is more than 1 crore. But guys 1 crore की जगह आपका लिमिट जो है वो 10 करोड़ हो जाएगा। कब? अगर आपके टोटल रिसिप्ट में जो कैश की रिसिप्ट है वो अप टू 5% है और टोटल पेमेंट्स में जो कैश का पेमेंट है वो अप टू 5% है। अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तो ये 10 करोड़ हो जाएगा। अब आप देखिए आपकी टोटल रिसिप्ट कितनी है करके, ठीक है। तो मैं बताऊं टोटल रिसिप्ट शायद ये अमाउंट मैच हो रहा है, ये 287 ही हो रहा है क्या टोटल? तो देखो एक बार 1565 plus 1380 plus 1335 plus 1821 plus 1525 plus 1672 plus 1535 600 plus 1625 350 plus 1819 450 प्लस 144 21 600 या 287 ही हो रहा है करके, ठीक है। तो एक बात बताओ, अब आपका कैश वाला कितना है? एक तो ये वाला है और एक तुम्हारा 52,500 है। तो मैं बताऊं 1335 प्लस 52,500 डिवाइड बाय 2 करोड़ 87 लाख मल्टीप्लाई बाय 100, तो आपका कैश रिसिप्ट गाइस है वो तो 4.83% है। टोटल रिसिप्ट में कैश रिसिप्ट इज 4.83% एंड आपका कैश पेमेंट कितना है तो देखिए आपका 2058 डिवाइड बाय 258 मल्टीप्लाई बाय 100, तो ये आपका 7.97% है। तो यहाँ पे गलत हो गया, 5% से ज्यादा है, तो आपके लिमिट है वो 1 करोड़ की रहेगी और इसको ऑडिट करानी पड़ेगी। आंसर इज यस, इसको ऑडिट करानी पड़ेगी because this is the 7.976% mean 7.98%, 5% से ज्यादा है तो ऑडिट करानी पड़ेगी क्योंकि टर्नओवर का लिमिट है, फिर ए 1 करोड़ का ही रहेगा और जब 1 करोड़ का है तो इसको ऑडिट करानी पड़ेगी। तो चलिए एक काम करिए, इसका आप आंसर एक बार देख लीजिए, इसका जो आंसर है वो एक बार आप देख लीजिए। Yes people, done with that answer. चलिए अब आ जाइए वापस आपकी कॉम्पैक्ट पे और देखिए कॉम्पैक्ट में क्या दे रखा है। तो यहां पे अपन सबसे पहले पढ़ रहे हैं, देखो TAX AUDIT कब करानी पड़ती है, जब टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है बिजनेस के केस में या 10 करोड़ से ज्यादा है, प्रोफेशन के केस में ग्रॉस रिसिप्ट है वो 50 लाख से ज्यादा है। चलिए अब एक चीज समझना, टर्नओवर में क्या क्या चीज आएगी, क्या क्या चीज नहीं आएगी। तो यहां पे कुछ क्लेरिफिकेशन है। Computation of turnover to determine the eligibility of tax audit. सबसे पहली चीज, discount allowed on the sales invoice deducted from the turnover. तो सीधी सी बात है, अगर आपने सेल्स किया और सेल्स पे आपने डिस्काउंट अलाउ किया है तो डिस्काउंट जितना आपने अलाउ किया है वो आपका लेस हो जाएगा टर्नओवर में से, वो टर्नओवर में नहीं आएगा। जैसे फॉर एन एग्जांपल हम कोई प्रोडक्ट बेचते हैं, बुक बेचते हैं, वो बुक का एमआरपी है वो 1050 है, बट हमने उस पर डिस्काउंट दिया और डिस्काउंट देने के बाद 850 में उसको सेल किया तो हमारे टर्नओवर में 850 आएगा। बड़ा सिंपल सी चीज है। दूसरी चीज, ये आपका जो है, ये आपका कौन सा डिस्काउंट हो गया, discount allowed in the sales invoice. Sales invoice में आपने डिस्काउंट अलाउ कर दिया, जो लेस होने के बाद जो बचेगा that is called your turnover. उसके बाद cash discount not allowed in the cash memo या सेल्स इनवॉइस में in the nature of financing charges and is not related to the turnover, therefore should not be deducted from the turnover. अब एक बात समझना, हुआ क्या, आपने इनवॉइस में डिस्काउंट नहीं बताया। जैसे हमने बुक जो सेल किया वो बुक सेल किया उस पर वन थाउजेंड रुपीज में सेल किया, लेकिन जब वो कैश में पेमेंट कर रहा है, पेमेंट करते टाइम हमने उससे कम ले लिया।
पेमेंट करते टाइम उससे हमने कम ले लिया, तो ये तुम्हारा हो गया कैश डिस्काउंट। तो एक चीज समझना, कैश डिस्काउंट अगर कोई है तो वो तुम्हारा किस में चला जाएगा, तुम्हारा फाइनेंसिंग चार्जेस में चला जाएगा। उस डिस्काउंट को आप एज अ खर्चा रिकॉर्ड कर सकते हो, फाइनेंसिंग चार्जेस में चला जाएगा। तो कुल मिला के ट्रेड डिस्काउंट है वो तो टर्नओवर में आएगा ही नहीं। बट अगर मान लो आपने कोई कैश डिस्काउंट दिया, लेकिन अगर देखो सेल्स इनवॉइस में ही पहले ही लेस कर दिया है तो, तो उस पर्टिकुलर केस में भैया वो टर्नओवर में नहीं आएगा। बट अगर मान लो सेल्स इनवॉइस पूरा बनाया है, बाद में जब पेमेंट करते टाइम आपने अगर कोई डिस्काउंट दिया है तो उस पर्टिकुलर केस में वो तुम्हारे फाइनेंस चार्जेस में जाएगा। आगे क्या दे रखा है, Turnover discount is normally allowed to the customer if sale made to him exceed a particular quantity. As per the trade practice, it is in the nature of trade discount and should be deducted from the turnover. अब एक बात समझना, बहुत सब बार क्या करते हैं, लोगों को बोलते हैं कि आप इतनी सेल्स अचीव करोगे तो उस पर्टिकुलर केस में हम आपको इतना डिस्काउंट देंगे, तो उसको बोलते हैं हम टर्नओवर डिस्काउंट। तो टर्नओवर डिस्काउंट जो होता है ना, वो भी प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है, डिस्काउंट ही माना जाता है करके, ठीक है। और उसको अपन क्या करेंगे, टर्नओवर से डिडक्ट कर लेंगे, उसको टर्नओवर में इंक्लूड नहीं करेंगे। तो अगर आपका ट्रेड डिस्काउंट है या फिर आपका टर्नओवर डिस्काउंट है तो वो तुम्हारे टर्नओवर में नहीं आएगा। लेकिन अगर मान लो कैश डिस्काउंट दिया आपने, लेकिन पहले सेल किया था तब इनवॉइस पूरा बनाया, बट लेते टाइम कैश कम लिया, तो उस पर्टिकुलर केस में वो तुम्हारे टर्नओवर का पार्ट रहेगा ही। चलिए आगे क्या दे रखा है, Special rebate allowed to customer can be deducted from sales if it is in the nature of the trade discount. If it is in nature of the commission on the sales then it cannot be deducted. अगर मान लो किसी को स्पेशल रिबेट दे दिया, जैसे फॉर एन एग्जांपल हमारे पास कोई स्टूडेंट आया, बोला कि सर मेरी फाइनेंशियल सही नहीं है पोजीशन, तो आप हमको डिस्काउंट दे दो, तो वो कुछ स्पेशल उसको मैंने वन थाउजेंड का बुक फोर हंड्रेड में दे दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में हमारे लिए टर्नओवर कितना होगा, फोर हंड्रेड ही होगा करके, ठीक है। लेकिन अगर कोई कमीशन वाला अगर नेचर का है तो उस पर्टिकुलर केस में वो टर्नओवर का पार्ट बनेगा। चलिए आगे क्या दे रखा है, Price of goods return should be deducted from the turnover even if the return are from the sales made in the earlier years. अब एक बात बताइए, जैसे मान लो आपने इस साल में सेल किया है वो टेन करोड़ का किया, अब उसमें से क्या किया, आपका सेल्स रिटर्न हो गया, तो सेल्स रिटर्न हो गया वो टर्नओवर में से लेस होगा? आंसर इज यस। अगर सेल्स रिटर्न है वो आपका टर्नओवर से लेस होगा। अब एक बात बताइए, अगर अगले साल सेल्स रिटर्न हुआ तो भी क्या लेस होगा? आंसर इज यस, तो भी वो लेस होगा। आगे क्या दे रखा है, Sale proceed of any share, security, debenture, etc., etc. held as investment will not be forming part of turnover. Obviously यार, अगर आप इन्वेस्टमेंट सेल कर रहे हो, आप प्रॉपर्टी सेल कर रहे हो, शेयर सेल कर रहे हो, सिक्योरिटी सेल कर रहे हो, डिबेंचर सेल कर रहे हो, तो वो तुम्हारे टर्नओवर का पार्ट नहीं बनेगा। बट अगर मान लो ये इसी का ट्रेडिंग कर रहे हो तो टर्नओवर का पार्ट बन जाएगा। अगर आप शेयर, सिक्योरिटी, डिबेंचर, प्रॉपर्टी की ट्रेडिंग कर रहे हो, आपका वो स्टॉक इन ट्रेड है, तो फिर वो टर्नओवर में आएगा।
However, if share security, debenture, etc., etc. are held as a stock in trade, then sale proceed thereof will be part of the turnover. Note, if assessee having more than one business, more than one business, then all the businesses turnover shall be aggregated for the purpose of checking the audit requirement. यहाँ पे लिखा हुआ है if assessee is having more than one होना चाहिए, O N E। तो if more than one business है, आपके जो बिजनेस है, मान लो मेरे तीन ट्रेडिंग बिजनेस है, तो तीनों का टर्नओवर क्या कंबाइन करना पड़ेगा या हर बिजनेस का वन वन करोड़ अलग देखेंगे? राइट आंसर इज एग्रीगेट करना पड़ेगा, क्योंकि पैन कार्ड वाइज देखा जाता है। एक पैन कार्ड, आपके पैन कार्ड जो नंबर है उस पैन कार्ड पे आप कितने बिजनेस कर रहे हो, तो सबका टर्नओवर आपको कंबाइन देखना पड़ेगा। तो देखिए, If assessee is having more than one business, then all the business turnover shall be aggregated for the purpose of checking audit requirement. However, in case of business covered under section 44B or 44BB, that is shipping, non-resident का shipping और non-resident का aircraft business, then turnover of such business shall be excluded. तो अगर नॉन रेजिडेंट का कोई शिपिंग बिजनेस है या नॉन रेजिडेंट का एयरक्राफ्ट बिजनेस है, तो उनका टर्नओवर जो भी रहेगा वो आपको एक्सक्लूड करना रहेगा। चलिए अब एक बात बताइए, जब ऑडिट करते हैं तो ऑडिट करते टाइम चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट कौन कौन से फॉर्म फाइल करेगा? तो मैं बताऊं, नॉर्मली आपने ऑफिस में देखा होगा, एक तो आप कौन सा फॉर्म फाइल करते हो, थ्री सी बी करते हो, थ्री सी बी, एंड उसके साथ में थ्री सी डी करते हो, एंड एक three C A and three C D करते हो। तो थ्री सी डी तो रहेगा ही रहेगा, उसके साथ आइदर थ्री सी ए होगा या थ्री सी बी होगा। अब ये three C A and three C D कब फाइल करते हैं? अगर मान लो कोई असेसी ऐसा है जिसकी ऑलरेडी कहीं ना कहीं ऑडिट हो रखी है, एग्जाम्पल के लिए जैसे कंपनीज है, कंपनीज के केस में कंपनीज एक्ट में ऑडिट हो रखी है, या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो उनके लॉ में ऑडिट हो रखी है, या अगर मान लो एलएलपी है तो एलएलपी एक्ट में ऑडिट हो रखी है, तो उस पर्टिकुलर केस में चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या करता है, थ्री सीए फॉर्म फाइल करता है और उसके साथ थ्री सीडी तो करना ही पड़ेगा। लेकिन अगर कहीं और ऑडिट नहीं हुई और सिर्फ यहां पे ऑडिट हो रही है, TAX AUDIT हो रही है फोर्टी फोर ए बी में, तो फिर क्या करना पड़ता है, three C B and three C D है वो फॉर्म फाइल करना पड़ता है। ठीक है, तो देखिए, accounts of assessee already audited under any other law like Companies Act 2013 में या एलएलपी एक्ट 2008 में, वहां पे ऑडिट हो चुका है, तो फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या करेगा, यहां पे बेटा three C A and three C D form file करेगा। बट अगर मान लो आपका ऑडिट कहीं नहीं हुआ है तो accounts of the assessee not audited under any other law, तो यहां पे three C B and three C D है वो फाइल करेगा। अब एक बात बताओ, एक बार ऑडिट रिपोर्ट सबमिट कर दी, एक बार ऑडिट रिपोर्ट सबमिट कर दी, क्वेश्चन ये आता है क्या ऑडिट रिपोर्ट को रिवाइज कर सकते हैं या नहीं?
क्योंकि आप बताओ, आप रिटर्न फाइल करोगे thirty first October of assessment year और ऑडिट होगी thirtieth September of assessment year, तो ऑडिट तो पहले हो जाएगी, रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट बाद में है। अब एक बात बताओ, बहुत सारी चीजें आपको पता है, एक मैंने एक सेक्शन फोर्टी थ्री बी पढ़ाई थी, वो टांग अड़ाती है कि जैसे इंटरेस्ट है schedule bank, PFI, SFC, SIIC and NBFC का इंटरेस्ट आपको रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पे करना पड़ेगा, अदरवाइज वो डिसअलाउड हो जाएगा। तो एक बात बताओ, ऐसा हो सकता है ना कि जैसे थर्टीएथ सितंबर को चार्टर्ड अकाउंटेंट ने ऑडिट तो कर दी, लेकिन उसके बाद पता चला रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले आपने फोर्टी थ्री बी का वायलेशन कर दिया, या जो टीडीएस था वो डिडक्ट किया था वो आपने जमा नहीं कराया। तो क्वेश्चन ये आता है कि ऑडिट रिपोर्ट को क्या रिवाइज कर सकता है chartered accountant? Answer is yes guys, आप ऑडिट रिपोर्ट को रिवाइज कर सकते हैं और ऑडिट रिपोर्ट को रिवाइज ऑडिट रिपोर्ट फाइल कर सकते हैं। ठीक है, देखिए क्या दे रखा है, तो रिवाइज TAX AUDIT रिपोर्ट हो सकता है। तो TAX AUDIT report may option be revise by the person assessee by getting revise report of the audit from the chartered accountant. तो सीए ऑडिट करेगा तो रिवाइज फाइल हो सकता है। Furnish it before the end of the assessment year for which the report pertains. तो यहाँ पे क्या होगा, असेसमेंट ईयर के एंड तक, आपका assessment year thirty first March of the assessment year तक एंड होता है, उससे पहले पहले ऑडिट रिपोर्ट रिवाइज हो सकती है। Like if there is a payment by such person after furnishing of the TAX AUDIT report which necessitate, uh, uh, that is recalculation of disallowance under section 40 or 43B, and TAX AUDIT report can be revised multiple time, multiple time ये रिवाइज हो सकती है करके। ठीक है, चलिए अब एक बात समझना, चार्टर्ड अकाउंटेंट जब ऑडिट करेगा तो क्या-क्या चीजों का ध्यान रखेगा। तो देखिए, consideration while furnishing the particulars in the form number three CD, जब थ्री सीडी फाइल कर रहा है सीए तो क्या-क्या चीजों को ध्यान रखेगा। तो देखिए, सबसे पहले if item of income और expenditure is covered in more than one clause, ऐसा कोई भी आइटम है या इनकम है या एक्सपेंडिचर है जो एक से ज्यादा क्लॉजेज में कवर होता है, TAX AUDIT रिपोर्ट में 44 क्लॉजेज है, उसमें अगर मान लो हो सकता है कि मल्टीपल जगह एक ही आइटम, एक ही इनकम या एक्सपेंडिचर कवर हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर केस में suitable cross reference to such item to be given at the appropriate places, appropriate places पे वो क्या करेगा, क्रॉस रेफरेंस देगा। दूसरी चीज, if there is a difference in opinion of the tax auditor and the assessee, अब एक बात बताओ, ऑडिटर और असेसी की ओपिनियन में डिफरेंस हो सकता है? आंसर इज यस, हो सकता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट बोले कि नहीं नहीं यार ये खर्चा तो डिसअलाउड होना चाहिए, असेसी बोलता है नहीं नहीं ये तो अलाउ होना चाहिए, असेसी बोलता है कि केस लॉ है और चार्टर्ड अकाउंटेंट बोलता है दूसरा केस लॉ, तो उसके बारे में आपको TAX AUDIT रिपोर्ट में चार्टर्ड अकाउंटेंट को लिखना पड़ेगा। चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो लिखेगा जिससे कि इनकम टैक्स अथॉरिटी को पता चल सके कि ऑडिटर के बीच में और असेसी के बीच में यहां पे डिफरेंसेस है, तो वो उसको लिखना पड़ेगा। तो देखिए क्या दे रखा है, if there is a difference in the opinion of the tax auditor and assessee in respect of any information furnished in the form, Then auditor should state both view point and relevant information to enable the tax authority to decide the matter. वो टैक्स अथॉरिटी देखेगी कि क्या है क्या नहीं। तो अगर मान लो दोनों के बीच में कोई ओपिनियन में डिफरेंस आ रहा है, जैसे एसएससी बोल रहा है ये एक्सपेंडिचर अलाउ होना चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट बोलता है नहीं होना चाहिए, तो वो ऑडिटर जो है वो ऑडिटर उसको ऐसे ही छोड़ नहीं सकता, उसको लिखना पड़ेगा, उसको बताना पड़ेगा कि ये असेसी का व्यू पॉइंट है, ये मेरा व्यू पॉइंट है, और उसको ऑडिट रिपोर्ट में ये चीज बतानी पड़ेगी। आगे क्या दे रखा है, if any clause is not applicable he should state that it is not applicable. तो भैया अगर कोई क्लॉज लग ही नहीं रहा है तो उसको एनए लिखना पड़ेगा। उसके बाद in computing allowance और disallowance he should kept in view law applicable in relevant year, even though form of audit report may not have been amended to bring it in the conformity with the amendment, amended law. अब एक बात बताओ, चार्टर्ड अकाउंटेंट जब ऑडिट कर रहा है तो ऑडिट करते टाइम उसको है ना ये ध्यान रखना है कि करंट लॉ क्या है, मींस जिस असेसमेंट ईयर के लिए वो ऑडिट कर रहा है उस असेसमेंट ईयर के लिए क्या अलाउ होगा, क्या डिसअलाउड होगा, लॉ में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, क्या-क्या अमेंडमेंट्स हुए हैं, वो सब उसको पता होने चाहिए। बहुत बार ऐसा हो सकता है कि आपका टैक्स ऑडिट का जो फॉर्म है थ्री सी डी वो अमेंडेड नहीं है, वो अमेंडेड नहीं है तो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट को ध्यान रखना पड़ेगा, मींस ऑडिटर को यहां पे ध्यान रखना पड़ेगा कि यार ये अमेंडमेंट हुआ है और इसका आपको इफेक्ट देना है। तो इस वाले पॉइंट में क्या दे रखा है, in computing the allowance और disallowance he should keep in view law applicable in the relevant year. Means जिस ईयर के लिए वो ऑडिट कर रहा है उस ईयर का लॉ क्या बोलता है, रिलेवेंट ईयर का लॉ क्या है, वो उसको ध्यान होना चाहिए। एंड ऐसा भी हो सकता है कि भाई ऑडिट रिपोर्ट जो है वो रिपोर्ट का जो फॉर्मेट है वो अभी तक चेंज नहीं हुआ, थ्री सी डी में उसका अमेंडमेंट नहीं हुआ, तो भी उसको ध्यान रखना पड़ेगा। आगे क्या दे रखा है, information in the form should be based on books of accounts, records, documents and information and explanation made available to the auditor for the examination. तो वो क्या करेगा, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक करेगा, रिकॉर्ड चेक करेगा, documentation, information, explanation made available to the tax auditor for the examination. And in case of auditor rely on any case law he may mention that fact. अगर उसने किसी केस लॉ पे रिलाई किया तो उस केस लॉ का नाम बताना पड़ेगा। अब एक बात बताओ, मैं आपको क्या करता हूँ, फॉर्म बताता हूँ कि फॉर्म कौन-कौन से और कैसे दिखते हैं करके, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड की है फॉर्म्स की। सबसे पहले जो फॉर्म है that is the three C A। ये थ्री सी ए फॉर्म कब फाइल होता है, जब आपकी ऑलरेडी किसी और एक्ट में ऑडिट होती है, किसी और एक्ट में ऑडिट होती है तो फॉर्म नंबर थ्री सी ए है वो फाइल करेगा सीए। तो देखिए क्या दे रखा है, audit report under section 44 AB of the income tax act 1961 in a case where the accounts accounts of the business or profession of the person have been audited under any other law, किसी और लॉ में ऑडिट हो रही है। अब इसमें सीए बताएगा कि आई और we reported that the statutory audit of so and so that, uh, assessee का नाम, असेसी का PAN number was conducted by the, यहाँ पे कौन सा सीए फर्म का नाम आ जाएगा करके, ठीक है, या अगर इंडिविजुअल सीए तो उसका नाम आ जाएगा।
And in pursuance of the provision कौन सा 44 ए बी में ऑडिट हो रही है तो वो यहाँ पे आ जाएगा करके, ठीक है। और यहाँ पे कौन सी डेट को ऑडिट वो साइन किया है वो लिखेगा, कौन से ईयर का ये पी एंड एल और बैलेंस शीट है वो लिखेगा करके, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे दे रखा है documents declared by the act to be part और एनेक्स और profit and loss account, income expenditure account, balance sheet है वो उसके साथ में एनेक्सर करेगा। उसके बाद the statement of particulars required to be furnished under section 44 A B is annex herewith in the form number 3 C D. And उसके बाद में यहाँ पे अगर दोनों के में कुछ ओपिनियन वगैरह में चेंज है तो वो यहाँ पे लिखेगा। तो देखिए, in my opinion and the best of our information and according to the examination of books of accounts including other relevant document and the explanation given to me, the particulars given in that form 3CD are true and correct subject to the following observation and qualification. तो देखो जो दोनों के बीच में जो जो डिफरेंसेस है वो डिफरेंसेस यहाँ पे आपका ये पैरा नंबर 3 बोलते हैं हम लोग के, जो भी तुम्हारा फॉर्म नंबर थ्री सी ए है, थ्री सी ए का जो पैरा नंबर 3 रहेगा इसमें बताना पड़ेगा कि क्या क्या डिफरेंसेस है, क्या क्या उसके क्वालिफिकेशंस है, क्या क्या उसके ऑब्जर्वेशन है, तो वो सब यहाँ पे आपको लिख के देना पड़ेगा। तो जो थ्री सी डी फाइल होगा उसके साथ साथ में यहाँ पे ये चीजें लिख के देनी पड़ेगी कि असेसी ये बोल रहा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट ये बोल रहा है, तो दोनों के बीच में कहां कहां पे डिफरेंसेस है, कहां कहां उसके ऑब्जर्वेशन है, डिस्क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन है, वो सब यहाँ पे लिखना पड़ेगा करके, ठीक है। This is the form number three C A. ये तब फाइल होगा जब आपकी ऑडिट किसी और एक्ट में भी हो रही है। अब एक बात समझना, अगर आपकी ऑडिट किसी और एक्ट में नहीं होती, सिर्फ यहाँ पे हो रही है, तो आपको थ्री सी बी फाइल करेगा यहाँ पे। तो थ्री सी बी भी जो है वो मोर और लेस है, वो सेम ही है करके, ठीक है। थ्री सी बी जो है वो भी मोर और लेस है, वो आपका सेम ही है। और यहाँ पे वही कि भैया दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस है वो डिफरेंसेस यहाँ पे बताएंगे करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में थ्री सी डी फॉर्म होता है, ये थ्री सी डी फाइल करना पड़ता है और ये आपका मेन फॉर्म होता है, यू कैन से दैट। तो जो फॉर्म नंबर थ्री सी डी रहता है उस फॉर्म नंबर थ्री सी डी में क्या होता है, name of assessee, address, permanent account number, तो ये तुम्हारे क्लॉज होते हैं, क्लॉज नंबर 1 2 3 4 ऐसे ऐसे ही आपके क्लॉजेज चलते रहते हैं, ठीक है। फिर पार्ट नंबर बी आ जाता है, पार्ट बी में क्लॉज नंबर 9, 9 का ए बी 10 ऐसा करके ये आपके चलते रहते हैं। और ये टोटल जो आपके जो क्लॉजेज रहेंगे ये आप देखोगे क्लॉज नंबर 13 में आपका मेथड ऑफ अकाउंटिंग कौन सा है, अगर आईसीडीएस की वजह से कितना क्या डिफरेंसेस आ रहा है वो यहाँ पे आपको रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट रहेगा। क्लॉज नंबर 14, 15 ऐसे ये क्लॉजेज चलते जाएंगे। और सर टोटल कितने क्लॉज है, अगर आप TAX AUDIT रिपोर्ट देखोगे तो आपके टोटल जो क्लॉज है वो क्लॉजेज आई थिंक 44 है, या तो 44 क्लॉजेज है। फोर्टी थर्ड वाला क्लॉज है that is related to the like CBC reporting under transfer pricing, ये 43 वाला क्लॉज है और 44 वाला क्लॉज है क्या आपको breakup of total expenditure of the entities registered और not registered under the GST करके, ठीक है। तो आपके एक्सपेंडिचर का यहाँ पे ब्रेकअप देना पड़ता है। चलिए तो ये आपके वन बाय वन क्लॉजेज है। अपन क्या करेंगे, कुछ कुछ क्लॉजेज अपन पढ़ेंगे और उसके साथ में अगर कुछ क्वेश्चंस है वो क्वेश्चंस अपन देखेंगे तो आपको क्लैरिटी बैठती जाएगी। तो चलिए अपन एक काम करते हैं, वापस कॉम्पैक्ट पे चलते हैं और कॉम्पैक्ट पे यहां से चालू होता है clause by clause analysis of the form number three C D.
तो चलिए अपन क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन करते हैं कि कौन से क्लॉज में क्या आएगा। तो सबसे पहला क्लॉज जो रहता है सेक्शन, अ, क्या बोलते हैं अपना फॉर्म नंबर थ्री सी डी का। तो फॉर्म नंबर थ्री सी डी मैंने अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले, तो ये तुम्हारा फॉर्म नंबर थ्री सी डी रहता है। अब थ्री सी डी में क्या होता है कि बहुत सारे क्लॉजेज है, उसमें जो है वन बाय वन क्लॉज। सबसे पहला जो क्लॉज रहता है उसमें नेम ऑफ द असेसी का, असेसी का नाम लिखो। अगर बीबी वर्चुअल्स प्राइवेट लिमिटेड है तो बीबी वर्चुअल्स प्राइवेट लिमिटेड लिखो, अगर बीबी वर्चुअल पार्टनरशिप फर्म है तो वो लिखो। उसके दूसरा क्लॉज जो रहता है वो एड्रेस का रहता है कि उसका एड्रेस क्या है। अब एक बात बताओ, क्या उसकी ब्रांचेस वगैरह है तो क्या सबका एड्रेस लिखना पड़ेगा? आंसर इज यस। तो देखिए यहां पे क्या दे रखा है, अगर आप कॉम्पैक्ट में देखोगे सबसे पहला क्लॉज क्या है, name of the assessee. Assessee का नाम जो है वो आपको लिखना पड़ेगा। उसके साथ साथ में आपको ब्रांच का नाम लिखना पड़ेगा along with the assessee name in case of the tax audit of the branches. अगर ब्रांचेस का भी obviously because PAN number wise audit होता है तो यहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, ब्रांचेस का नाम भी आपको लिखना पड़ेगा अगर आपकी ब्रांचेस है तो। उसके साथ साथ में आपको एड्रेस लिखना पड़ेगा, बट एड्रेस कौन सा, as communicated to the income tax officer for the assessment, जो आपके असेसमेंट के रिकॉर्ड के हिसाब से वो वाला address. In case of company also mention the registered office if it is a different. अगर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस अलग है और बेटा इनकम टैक्स पर्पस के लिए आपका एओ के लिए अलग एड्रेस है तो आपको यहां पे मेंशन करना पड़ेगा। क्लॉज नंबर थ्री है, आपको अपना पेन नंबर लिखना पड़ेगा, परमानेंट अकाउंट नंबर है वो आपको क्लाइंट का लिखना पड़ेगा। अब क्लॉज नंबर फोर क्या बोलता है, क्लॉज नंबर फोर आपका GST number, service tax number, custom number वो सब लिखना पड़ता है। तो देखिए whether the assessee is liable to pay the indirect taxes, क्या असेसी को इनडायरेक्ट टैक्सेस पे करना रहता है, like excise duty, service tax, sales tax, GST, custom duty, etcetera etcetera. If yes, then please furnish the registration number और जीएसटी नंबर और any other identification number allotted for the same. All the GSTIN number allotted to the assessee need to be mentioned. अब एक बात समझना, बहुत बार क्या होता है कि जैसे एक कंपनी है उसके चार स्टेट में काम चल रहा है तो चार जीएसटी नंबर रहेंगे, क्योंकि जीएसटी नंबर आपको हर स्टेट का अलग-अलग जीएसटी नंबर मिलता है। तो क्या हर स्टेट का जब अलग-अलग जीएसटी नंबर मिल रहा है तो आपको क्या ऑल जीएसटीएन जो है वो आपको इसमें मेंशन करने पड़ेंगे? आंसर इज यस, ऐसा क्लॉज नंबर फोर बोलता है। तो देखो चारों क्लॉज तो एक, एकदम इजी इजी है। पहला क्या है, असेसी का नाम है, दूसरा क्या है, एड्रेस है, तीसरा पेन नंबर, चौथा असेसी के पास में क्या अदर टैक्सेस वो पे करता है तो उसके जो रजिस्टर नंबर रहेंगे कस्टम के लिए, एक्साइज के लिए, जीएसटी के लिए, वो भी देने पड़ेंगे। उसके बाद क्लॉज नंबर फाइव है स्टेटस। उस असेसी का स्टेटस क्या है, स्टेटस का मतलब वो इंडिविजुअल है, फर्म है, एचयूएफ है, कंपनी है, ये सब चीजें हैं, वो आपको स्टेटस उसका बताना पड़ेगा। क्लॉज नंबर सिक्स एंड सेवन तो सिंपल सी बात है, प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर, जैसे आपके लिए प्रीवियस ईयर twenty three twenty four, assessment year twenty four twenty five. उसके बाद क्लॉज नंबर एट बोलता है indicate the relevant clause of the section forty four A B under which the audit has been conducted. Means आपकी ऑडिट कौन से क्लॉज में हो रही है।
ऑडिट जो है वो कौन से क्लॉज में हो रही है, 44 एबी के। अब एक बात बताओ, आप अगर 44 एबी सेक्शन पे जाओगे तो 44 एबी में कुछ क्लॉजेज है। तो मैं गया यहां पे कहां पे, इनकम टैक्स एक्ट पे। तो चलिए मैंने गया इनकम टैक्स एक्ट पे, और इनकम टैक्स एक्ट में आप देखोगे तो यहां पे आपका सेक्शन 44 एबी, 44 एबी पे गया। और जब मैं 44 एबी पे गया तो यहां पे आप देखेंगे तो कौन से क्लॉज में ऑडिट हो रही है। तो सेक्शन 44 एबी जो है, 44 एबी TAX AUDIT का, उसका क्लॉज नंबर ए जो है वो ए वाला बिजनेस वाले में, कि अगर बिजनेस में आपका टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है या ग्रॉस सॉरी बिजनेस में टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है तो ऑडिट होगी। That is the clause number 44 AB का क्लॉज नंबर ए सेलेक्ट करोगे वहां पे। या फिर आपका बी कब आएगा, जब प्रोफेशन के केस में 50 लाख से ज्यादा है तो। उसके बाद सी कब आएगा कि अगर 44 AE and 44 BB and 44 BBA में आप अगर जो प्रिजम्पटिव है उससे कम बता रहे हो तो। उसके बाद में आपका डी कब आएगा, डी आएगा कि अगर आप 44, अ, जो क्या बोलते हैं एडीए जो सेक्शन है वो एडीए सेक्शन में अगर 50% से कम बता रहे हो तो। उसके बाद ई कब आएगा कि भैया आप जो 44 एडी सेक्शन जो होती है उसमें 8% 6% से कम बता रहे हो तो। तो ये आपको क्लॉजेस में लिखना पड़ेगा कि कौन से क्लॉज की वजह से यहां पे ऑडिट हो रही है, कौन से क्लॉज की वजह से यहां पे ऑडिट हो रही है। तो ये तुम्हारा क्लॉज नंबर 8 में आएगा कि indicate the relevant clause of section 44 AB under which the audit has been conducted. उसके बाद आपको यहां पे क्लॉज नंबर 8 ए और डाला कुछ ईयर पहले, और एट ए में ये डाला कि आपको ये देखना पड़ेगा कि असेसी ने स्पेशल टैक्स रेट का बेनिफिट लिया है या नहीं, जिसको अपन कंसेशनल टैक्स रेट बोलते हैं। आपको पता है 115 बी ए या 115 B double A, 115 B A B, 115 B A C, 115 B A D, 115 B A E. तो आपको ये देखना पड़ेगा, ऑडिटर ये देखेगा कि क्या असेसी ने इन सेक्शंस का बेनिफिट लिया है या नहीं। तो ये तुम्हारे क्लॉज नंबर एट ए में होता है रिपोर्टिंग। तो देखिए, whether the assessee has opted for taxation under any of the section of section 115 BA, B double A, BAB, BAC, BAD या BAE. And auditor has to verify. यहां ऑडिटर को वेरीफाई भी करना पड़ेगा कि फॉर्म नंबर जो 10 IB, IC, ID, I F करके IEA has been furnished और नॉट, ये फॉर्म भरे हैं या नहीं भरे। क्योंकि आपको पता है जब ये बेनिफिट लेना चाहते हो आप, अगर ये स्पेशल रेट का जो कम रेट वाला, जैसे 115 बी डबल ए में 22%, 115 बी ए बी में आपका 15%, 115 बी ए सी में वो न्यू स्लैब रेट, 115 बी ए डी, 115 बी ए, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ता है, कुछ फॉर्म फिल करने पड़ते हैं। तो ये फॉर्म फिल किए हैं या नहीं वो ऑडिटर को यहाँ पे वेरीफाई करना रहेगा। This is the clause number 8 A करके, ठीक, ठीक है। चलिए उसके बाद क्लॉज नंबर 9 बहुत ही इजी सा क्लॉज है। इसमें यह पूछा जाता है कि अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है या एओपी बीओआई है तो आपको हर पार्टनर या मेंबर एंड उसका पीएसआर लिखना पड़ेगा। हर पार्टनर का नाम लिखना पड़ेगा, उसका पीएसआर क्या है वो लिखना पड़ेगा, मेंबर है तो मेंबर का नाम और उसका पीएसआर लिखना पड़ेगा। और अगर इस साल में उसका पीएसआर चेंज हुआ है या फिर मान लो क्या बोलते हैं पार्टनर चेंज हुए हैं तो वो डिटेल भी आपको यहां पे देनी पड़ेगी कि इस साल में अगर चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है, चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि कोई पार्टनर रिटायर होता है या कोई पार्टनर एडमिट होता है, बट एटलीस्ट एक पुराना पार्टनर कंटिन्यू करता है, या फिर क्या होता है क्या लाइक अगर सब पार्टनर कंटिन्यू कर रहे हैं बट उनके पीएसआर में चेंज हो जाता है, that is called change in constitution. तो चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है तो उसका डिटेल आपको क्लॉज नंबर 9 में चार्टर्ड अकाउंटेंट को लिखना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले पॉइंट में तो क्या लिखा हुआ है, फर्म है, एओपी बीओआई है, indicate the name of the partner member and their PSR. उसका बी में क्या दे रखा है कि if there is a any change in the partners or member or their PSR since the last date of the last year, then particular of such change, अगर चेंज हुआ है तो वो डिटेल भी देना पड़ेगा। उसके बाद क्लॉज नंबर 10 क्या बोलता है, क्लॉज नंबर 10 बोलता है, क्लॉज नंबर 10 बोलता है नेचर ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन, मींस आपका जो भी नेचर ऑफ बिजनेस, बिजनेस का नेचर है, प्रोफेशन है, वो आपको देना पड़ेगा। If more than one nature then every business और एवरी प्रोफेशन के बारे में आपको बताना पड़ेगा। Nature of business and profession means जैसे मान लो बीबी वर्चुअल से तो हम एजुकेशन इंडस्ट्री में हैं, अगर मान लो हम दूसरा भी कुछ काम कर रहे हैं तो वो भी बताना पड़ेगा, तो एक से ज्यादा बिजनेस के नेचर है तो वो भी बताना पड़ेगा। If there is any change in the nature the particular of such change, अगर उसमें कुछ चेंज हुआ है तो चेंज वाला भी यहाँ पे इंडिकेट करना पड़ेगा। उसके बाद क्लॉज नंबर 11, एक बात बताओ, क्लॉज नंबर 11 है ये बुक्स ऑफ अकाउंट से रिलेटेड है कि आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी है या नहीं एज पर सेक्शन 44 डबल ए। आपको पता है 44 डबल ए एक सेक्शन थी और 44 डबल ए में ऐसा था कि पर्टिकुलर लिमिट से ज्यादा अगर आपके तीनों साल की लास्ट की ग्रॉस रिसिट है प्रोफेशन के केस में तो आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी पड़ेगी एज पर रूल नंबर 6F करके हुआ करता था। और बिजनेस के केस में भैया अगर आपका या तो टर्नओवर जो है वो 10 लाख से ज्यादा है या पीजीबीपी का इनकम 120 से ज्यादा है, इंडिविजुअल एचयूएफ में वो 25 एंड 250 हो जाता था, अगर उससे ज्यादा है तो आपको बुक्स बनानी पड़ेगी, अदरवाइज बनाने की जरूरत नहीं है। तो वो यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट रिपोर्ट करेगा इन द क्लॉज नंबर 11। तो देखिए क्लॉज नंबर 11 क्या है, whether books of accounts are prescribed under section 44 double A, if yes list of the books of accounts जो prescribed है, list of the books of accounts maintained and the address at which the books of accounts are kept. In case books of accounts are maintained in the computer system, then mention the books of accounts generated by such computer system. If books of accounts are not kept at one location, please furnish the address of the location along with the detail of books of accounts maintained. तो देखो आपको books of accounts कहां मेंटेन की गई है उसका एड्रेस देना पड़ेगा। अगर मान लो कहीं और जैसे रजिस्टर्ड ऑफिस पे बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं है, कहीं और मेंटेन की जा रही है, तो उस प्लेस का एड्रेस है वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। And list of books of accounts and nature of relevant document examine करके, ठीक है, यहाँ पे list of books of accounts है वो बताना पड़ेगा कौन कौन सी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, and nature of relevant document examine जो चार्टर्ड अकाउंटेंट ने एग्जामिन किए उनका डिटेल यहाँ पे रिपोर्टिंग में जाएगा। उसके बाद क्लॉज नंबर 12 क्या बोलता है, तो क्लॉज नंबर 12 रहेगा कि whether the profit and loss account include any profit and gain assessable on presumptive basis. क्या असेसी को प्रिजम्पटिव बेसिस टैक्सेशन से टैक्स लग रहा है या नहीं? If yes, indicate the amount of relevant section 44 AD, AE, AF, 44, देख AF तो अभी आजकल होता नहीं है करके बहुत पहले होता था, 44B, 44BB, 44BBA, 44BBB, chapter, uh, that is the 12G, first schedule और एनी अदर रिलेवेंट सेक्शन। तो कुल मिला के अगर कोई प्रिजम्पटिव बेसिस पे आपका पीजीबीपी का इनकम, जैसे नॉन रेजिडेंट है, नॉन रेजिडेंट का दूसरा बिजनेस भी है, एक शिपिंग बिजनेस भी है, मान लो उसका एयरक्राफ्ट बिजनेस भी है, तो शिपिंग बिजनेस एयरक्राफ्ट बिजनेस पे है, वो मान लो दूसरी सेक्शन लग रही है, बीबीए लग रही है, 44 बीबी लग रही है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट उसका रिपोर्टिंग करेगा। चलिए उसके बाद में आपका क्लॉज नंबर 13, और क्लॉज नंबर 13 है, वो क्लॉज नंबर 13 है, बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। तो देखिए अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पे रिपोर्ट में, तो ये तुम्हारा रिपोर्ट है, क्लॉज नंबर देखो ये तो सब अपन ने पढ़ा, list of books of accounts and all, ये तो ठीक है। क्लॉज नंबर 13 ये आता है। क्लॉज नंबर 13 में method of accounting employed in the previous year, आप कौन सा मेथड ले रहे हो भाई, आप कैश मेथड ले रहे हो या मर्केंटाइल मेथड ले रहे हो, वो आपको यहां बताना पड़ेगा। Whether there had been any change in the method of accounting employed by the method employed in the immediately preceding previous year, क्या ऐसा हुआ है कि इस साल आपकी मेथड चेंज हो गई हो? If the answer to be above is the affirmative, मतलब यस ऐसा हुआ है, तो give the detail of such change and the effect thereof on the profit and loss. आपका अगर ऐसा हुआ है कि पहले आप कैश मेथड फॉलो करते थे, अब आप अक्रूअल कर रहे हो, या लास्ट ईयर आपने अक्रूअल किया था इस बार कैश कर रहे हो, अगर ऐसा कर रहे हो तो इसकी वजह से प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट आएगा वो आपको यहां पे पॉइंट नंबर सी में बता, थर्टीन सी में बताना पड़ेगा। Whether any adjustment is required to be made to the profit and loss by complying with the provision of income computation and disclosure standard. क्या आईसीडीएस की वजह से आपके प्रॉफिट में कुछ चेंज आया क्या, तो उसका क्या आपको डिस्क्लोजर देना है आंसर। अगर मान लो यहां पे होता है, अगर यस या नो, तो अगर मान लो यहां पे यस हुआ तो आपको यह बताना पड़ेगा कि आईसीडीएस की वजह से आपका प्रॉफिट कितना इंक्रीज हुआ या कितना प्रॉफिट डिक्रीज हुआ और उसका नेट इफेक्ट क्या आया। तो कुल मिला के ये जो तुम्हारा है और disclosure as per the ICDS, ICDS के डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे, का अकाउंटिंग पॉलिसीज से रिलेटेड कोई डिस्क्लोजर है तो यहां दोगे, तो ये 10 आईसीडीएस है उससे रिलेटेड आपको डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे। तो कुल मिला के अगर मैं आपको बोलूं कि यहां पे आपका क्लॉज नंबर 13 है, उसका 13 का ए क्या बोलता है, कौन सी मेथड फॉलो कर रहे हो, कैश मेथड फॉलो कर रहे हो या मर्केंटाइल फॉलो कर रहे हो। अगर मान लो मेथड में क्या कुछ चेंज किया है क्या, आंसर इज किया है, तो उसकी वजह से प्रॉफिट पे कितना इंपैक्ट आया है। आईसीडीएस की वजह से क्या प्रॉफिट चेंज हो रहा है, अगर है तो आपको यहां पे बताना पड़ेगा। एंड गाइस अगर आपका आईसीडीएस के जो डिस्क्लोजर है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट यहां पे डिस्क्लोजर देगा करके, ठीक है। तो चलिए अपन एक काम करते हैं, वापस से कॉम्पैक्ट पे चलते हैं और कॉम्पैक्ट पे देखते हैं आपका जो क्लॉज नंबर 13 है वो क्या बोलता है। तो देखिए Method of accounting employed in the previous year, सीधी सी बात है। Whether there had been any change in the method employed vis-a-vis the method employed in the immediately last previous year. If yes, then give detail of change and impact on the profit and loss. Whether any adjustment is required to be made to the profit and loss for complying with the provision of ICDS and impact on the profit and loss. तो ये तुम्हारा क्लॉज नंबर 13 है। उसके बाद क्लॉज नंबर 14 है, वो बोलता है कि method of valuation of closing stock employed in the previous year. आप क्लोजिंग स्टॉक कैसे वैल्यू कर रहे हो? Detail of the deviation if any from the method of valuation prescribed under section 145A। अगर देखो 145A में क्या बोला हुआ है, कॉस्ट और एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर, आपको याद है वहां पे कॉस्ट और एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर बोला हुआ है। और क्या आप कॉस्ट और एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर ही फॉलो कर रहे हो, या अगर आपका कुछ डेविएशन है, अगर कुछ चेंजेस है तो वो आपको यहां पे बताना पड़ेगा, और उसकी वजह से प्रॉफिट पे कितना इंपैक्ट आ रहा है वो भी यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट है उसको यहां पे रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो this is the clause number 14। तो क्लॉज नंबर 14 है वो बड़ा सिंपल सी बात बोलता है कि आपका method of valuation of closing stock कैसे वैल्यू कर रहे हो, कॉस्ट और एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर पे है या नहीं है। क्या आप जो कोई और मेथड फॉलो कर रहे हो, अगर कर रहे हो तो उसकी वजह से प्रॉफिट पे कितना इंपैक्ट आ रहा है वो आपको यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट है उसको रिपोर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद में क्लॉज नंबर 15 है, ये आपका अगर capital asset stock in trade में आप कन्वर्ट कर देते हो तो आपको यहाँ पे डिटेल देना पड़ेगा। आपकी कोई कैपिटल असेट है और उसको आपने स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर दिया, जैसे आपको पता है कैपिटल गेन टॉपिक में हमने एक पढ़ा था कि एक पर्सन है, उस पर्सन ने क्या किया, पहले एक प्लॉट था, उस प्लॉट को पता है प्लॉट को कन्वर्ट किया था किसमें, प्लॉट को बिजनेस में लाया, उसके ऊपर फ्लैट्स बनाए थे 20 फ्लैट्स, और 20 फ्लैट्स में से 15 फ्लैट बेचे थे, तो प्रोपोर्शनेट कैपिटल गेन वगैरह निकाला था। तो यहां पे एक बात समझना, इस साल में क्या ऐसा हुआ है कि आपकी कैपिटल असेट है वो कन्वर्ट हुई है स्टॉक इन ट्रेड में या नहीं। तो देखिए, give the following particular of the capital asset converted into stock in trade, description of the capital asset कौन सी थी, डेट ऑफ एक्विजिशन उसका कितना था, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन उसका कितना था, and amount at which the asset is converted into stock in trade. Convert जब कर रहे हो तो उस टाइम पे उसकी वैल्यू क्या है, नॉर्मली यहां पे फेयर मार्केट वैल्यू लेते हैं, तो ये आपको यहां पे बताना पड़ेगा in the clause number 15। So clause number 15 आपको बताना पड़ेगा, मीन सीए रिपोर्टिंग करेगा, तो सीए जब रिपोर्टिंग करेगा तो उसको ये रिपोर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद क्लॉज नंबर 16, क्लॉज नंबर 16 क्या बोलता है कि amount not credited to the profit and loss account. देखो जो भी आपकी इनकम होती है, बिजनेस की इनकम वगैरह, वो पी एंड एल के क्रेडिट में जानी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे क्लॉज नंबर 16 में आपको थ्री सी डी से बताता हूं। तो थ्री सी डी में ये क्लॉज नंबर जो 16 है वो ये वाला, देखिए क्लॉज नंबर 16 ये वाला क्या बोला हुआ है, amount not credited to profit and loss account being the item falling within the scope of section 28। अब एक बात बताओ, सेक्शन 28 है, ये पीजीबीपी की चार्जिंग सेक्शन है और पीजीबीपी की चार्जिंग सेक्शन बोलती है कि ये ये इनकम ऐसी है, वहां पे कुछ इनकम की लिस्ट दे रखी है कि ये इनकम आपके पीजीबीपी हेड में आती है, बट मान लो ऐसी कोई आइटम है जो आपने पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं डाला, डालनी चाहिए, असेसी को डालनी चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट या रिपोर्ट करेगा। चार्टर्ड अकाउंटेंट यहाँ रिपोर्ट करेगा कि ऐसी आइटम जो है जो स्कोप ऑफ 28 पीजीबीपी की इनकम बननी चाहिए थी बट असेसी ने नहीं बनाई, तो यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट को रिपोर्ट करना पड़ेगा। दूसरा, द प्रोफॉर्मा क्रेडिट और ड्रॉबैक और रिफंड और ड्यूटी ऑफ कस्टम और एक्साइज और सर्विस टैक्स और रिफंड ऑफ सेल टैक्स और वैट और where such credit drawback और refund are admitted as due by the authority concern. अब एक बात समझना, कोई ऐसी आइटम है जो आपको ड्यूटी ड्रॉबैक है या फिर कोई भी आपके कोई टैक्सेस वगैरह है, वो अभी तक आपका पी एंड एल के क्रेडिट में आपने नहीं डाले, पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं डाले बट उसका रिफंड आपको मिलने वाला है, it is admitted by the authority, तो वो चार्टर्ड अकाउंटेंट यहाँ रिपोर्ट करेगा। तीसरा, escalation claim accepted during the previous year, escalation claim वो अगर पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं डाला तो चार्टर्ड अकाउंटेंट यहाँ रिपोर्ट करेगा, क्योंकि याद करो मैंने आपको बताया था एस्केलेशन क्लेम जो है और आपके जो एक्सपोर्ट इंसेंटिव है वो टैक्सेबल उस ईयर में होते हैं जिस ईयर में उसकी रीजनेबल सर्टेनिटी आ जाती है। तो जब रीजनेबल सर्टेनिटी आ गई और तो भी तुमने पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं डाला है तो चार्टर्ड अकाउंटेंट यहाँ रिपोर्ट करेगा। और any other item of the income और कोई भी ऐसी कैपिटल रिसिट है इफ एनी करके, ठीक है, तो वो यहां पे बतानी पड़ेगी। तो इन सिंपल वर्ड तुम्हारा जो क्लॉज नंबर 16 है वो क्लॉज नंबर 16 क्या बोलता है, क्लॉज नंबर 16 ये बोलता है कि कुछ ऐसी आइटम है जो पी एंड एल के क्रेडिट में आनी चाहिए थी but assessee has not credited, assessee ने उसको क्रेडिट नहीं किया है। कौन कौन सी आइटम, या तो कोई आइटम ऐसी है जो 28 के स्कोप में आती है, वो पी एंड एल के क्रेडिट में जानी चाहिए थी, इनकम बननी चाहिए थी, असेसी ने नहीं बनाई, चार्टर्ड अकाउंटेंट रिपोर्ट करेगा उसको। या फिर कोई भी ऐसा ड्यूटी ड्रॉबैक वगैरह जो है, या फिर कोई भी आपका एस्केलेशन क्लेम है या any other item of the income या कैपिटल रिसिट वगैरह है जो पी एंड एल के क्रेडिट में आनी चाहिए थी और अगर मान लो आपने नहीं डाली, amount not credited to P and L account, तो आपको यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट को रिपोर्ट करना पड़ेगा। चलो क्लॉज नंबर 17 तो बहुत ही प्यारा और इजी सा क्लॉज है। ये तो वो वाला क्लॉज होता है, अगर आपको याद रहेगा कि अगर आप कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हो as a stock in trade या कैपिटल असेट, और आपको पता है अगर उसका एसडीवी है वो कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है तो एसडीवी आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा for the purpose of computing the PGBP income और कैपिटल गेन।
तो कैपिटल गेन कैलकुलेट करने के लिए या पीजीबीपी का इनकम निकालने के लिए आपका जो भी एसडीवी है वो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा, stamp duty value full value of consideration माना जाएगा। तो यहां पे गाइस क्लॉज नंबर 17 ये बोलता है कि अगर यहां पे उसकी डिटेल देनी पड़ेगी, तो देखिए क्या लिखा हुआ है कि where any immovable property is transferred during the previous year for the consideration is less than SDV under section 43 CA and 50C, detail of the property आपको देना पड़ेगा, एसडीवी कितना है वो बताएगा, consideration and whether section 43 CA and 50C applicable or not shall be furnished. तो यहां पे क्या करना पड़ेगा कि आपने अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर की है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, उसका जो कंसिडरेशन है वो एसडीवी से कम है, तो आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी का डिटेल देना पड़ेगा, साथ में एसडीवी कितना है, कंसिडरेशन कितना है, क्या सेक्शन 43 CA एंड 50C एप्लीकेबल हो रहा है या नहीं, वो यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट को रिपोर्ट करना पड़ेगा करके, ठीक है। तो देखिए अगर मान लो मैं आपको थ्री सीडी से यहाँ पे बताऊं तो थ्री सीडी में भी यही बोला हुआ है। तो देखिए where any land, building or both means immovable property transferred during the previous year for a consideration less than value adopted, assessed or assessable by the authority of state government, that is SDV. तो डिटेल ऑफ प्रॉपर्टी देना है, कंसिडरेशन रिसीव्ड कितना हुआ वो बताना है, वैल्यू एडॉप्टेड एसडीवी बताना है, और क्या यहाँ पे 43 CA and guys like 43 CA and 50C and 56 210 लग रहा है नहीं, वो आपको यहां पे बताना पड़ेगा करके, ठीक है। 56 210 कब लगता है पता है? जब आप कोई एक्वायर करते हो तब, तो वहां पे लगता है, तो आपको यहां पे बताना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्लॉज क्या बोलता है। देखो अब आपका क्वेश्चन ये रहेगा क्या क्लॉज सर हमको याद रखना है, 17वें में ये आएगा, 18 में ये आएगा? आंसर इज नहीं। देखो पहले ऑडिट ऑडिट के पेपर में जब आता था तो ऐसे क्लॉज वगैरह याद रखते थे, बट इनकम टैक्स के पेपर में आएगा तो आपको क्लॉज याद रखने की जरूरत नहीं। 7 क्वेश्चन आईसीएआई ने दे रखे हैं, 5 केस स्टडी दे रखी है, वो अगर आप ढंग से देख लोगे आपका काम हो, बन जाएगा। चलिए उसके बाद क्लॉज नंबर 18 क्या बोलता है, तो क्लॉज नंबर 18 है, ये आपको डेप्रीशिएशन से रिलेटेड क्लॉज है, that is particulars of depreciation allowable as per income tax act 1961। क्या डेप्रीशिएशन आपको कितना मिल रहा है in respect of each asset and block of asset as the case may be in the following form. तो आपको क्या बताना पड़ेगा chartered accountant, description of the asset and block of asset के कौन कौन सी असेट है उसकी डिटेल जाएगी, रेट ऑफ डेप्रीशिएशन क्या है वो जाएगा, एक्चुअल कॉस्ट और डब्ल्यूडीवी क्या है वो जाएगा, इस साल में कितना एडिशन हुआ है, डिलीशन हुआ है, कौन सी डेट को हुआ है वो भी बताना पड़ेगा। तो देखिए addition deduction during the year with the dates, in case of any addition of the asset date put to use including the adjustment on account of the Cenvat credit. अब एक बात बताओ, उस पे आपका जो सेनवेट क्रेडिट है क्या उस पे आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल रहा है नहीं मिल रहा, वो आपको बताना पड़ेगा यहाँ पे।
असेट में। उसके साथ साथ में change in rate of the exchange of the currency, एक बात बताओ, मैंने आपको बताया था एक सेक्शन 43 ए अगर याद रहेगा तो, तो 43 ए में क्या था कि अगर आप इंडिया के बाहर से कोई असेट एक्वायर करते हो और वो या तो फॉरेन करेंसी लोन पे करते हो या फॉरेन से सप्लायर क्रेडिट पे करते हो, और अगर मान लो आप उसका पेमेंट कर रहे हो और पेमेंट के टाइम पे आपका कोई भी फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन गेन और लॉस होता है तो वो ब्लॉक के साथ एडजस्ट होगा, तो उसकी रिपोर्टिंग यहां पे होगी। अगर आपको कोई सब्सिडी या ग्रांट मिला है, रीएम्बर्समेंट मिला है, तो वो भी आपको यहां पे लेस करना पड़ेगा। तो अगर असेट से रिलेटेड कोई गवर्नमेंट ग्रांट है तो वो यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट इसकी रिपोर्टिंग करेगा। डेप्रीशिएशन इस साल में कितना अलाउेबल है एंड बेटा क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी कितनी है वो यहाँ पे रिपोर्टिंग में बताना पड़ेगा in the clause number 18 of the tax audit report in the form number 3CD में। तो देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे 3CD का फॉर्मेट तो 3CD में यही चीजें दे रखी है। क्या आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा करके, ठीक है, क्या आपका डिस्क्रिप्शन ऑफ असेट, अ, क्या है, रेट ऑफ डेप्रीशिएशन क्या है, एक्चुअल कॉस्ट है, डब्ल्यूडीवी क्या है, ये आप छोड़ दीजिए। 115 बीएसी बीएडी वाला पॉइंट छोड़ दीजिए, वो सिर्फ एक ही साल के लिए उस टाइम आया था। उसके बाद में आपका जो क्या बोलते हैं सेनवेट क्रेडिट वगैरह है वो उसका डिटेल, उसके बाद रेट ऑफ एक्सचेंज में कुछ डिफरेंस आया उसका, और गवर्नमेंट ग्रांट सब्सिडी मिला, टोटल डेप्रीशिएशन कितना है और क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी कितना है, ये आपको क्लॉज नंबर 18 में रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी चार्टर्ड अकाउंटेंट को। चलिए उसके बाद में अगर अपन नेक्स्ट क्लॉज पे चलते हैं, that is the clause number 19। अब क्लॉज नंबर 19 क्या बोलता है, तो देखिए क्लॉज नंबर 19 बोलता है amount admissible under section 33 AB and ABA. जो आपको 33 एबी और एबीए में खर्चा अलाउ होता है उसका डिटेल यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट देगा। 33 एबी और एबीए कौन सा होता है आपको पता है, एबी और एबीए में tea coffee rubber development account में अगर पैसा डालते हो नाबार्ड के साथ तो डिडक्शन मिलता है, तो उसका डिटेल यहाँ जाएगा क्लॉज 19 में। एबीए कौन सा था, साइट रेस्टोरेशन अकाउंट। उसके बाद सेक्शन 35(1)(1), 35(1)(2), 35(1)(2A, 35(1)(3, 35(1)(4, 35(2AA, 35(2AB, ये सब साइंटिफिक research से रिलेटेड चीजें आ गई। साइंटिफिक research से रिलेटेड अगर आप कोई डिडक्शन ले रहे हो तो उसका यहाँ पे आपको डिस्क्लोजर देना पड़ेगा, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट उसकी चीजें यहाँ बताएगा। उसके साथ में 35 ABB, अब बीबी, ABB मींस अभिषेक बच्चन करके, ठीक है, वो टेलीकम्युनिकेशन लाइसेंस वाला। 35 एडी वो 14 बिजनेस, 35 सीसीए आजकल नहीं लगता है, 35 सीसीसी सीसीडी जो है वो तुम्हारा कौन सा, अ, सीसीडी, अ, और सी, अ, agriculture extension project, skill development project, 35 D preliminary expenses, ये अमलगमेशन डीमर्जर वीआरएस का खर्चा एंड 35 ई में। तो इन सेक्शन में अगर जो डिडक्शन ले रहे हो वहां कितना अमाउंट एडमिसिबल है वो यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट रिपोर्टिंग करेगा। उसके बाद में क्लॉज नंबर 20 पे चलते हैं। क्लॉज नंबर 20 क्या बोलता है पता है कि sum paid to the employ as a bonus and commission, इस साल में कितना पेड किया एम्प्लॉय को बोनस एंड कमीशन जो कि अलाउ होता है। लेकिन पता है उसमें एक, एक चीज होती है करके, ठीक है, कि एम्प्लॉय जो है वो एम्प्लॉय का बोनस एंड कमीशन जो है वो एम्प्लॉय, अ, अपन पे करते हैं वो अलाउ हो जाता है। उसके बाद में एक और चीज याद रखना, वहां पे मैंने एक चीज बताई थी कि बहुत बार एम्प्लॉयर एम्प्लॉय की जेब से पैसा काट के अपने पास रखता है।
एम्प्लॉयर एम्प्लॉय की सैलरी से पैसा काट के अपने पास रखता है टूवर्ड्स द पीएफ या towards the like ESI and all, and वो कब तक जमा कराना पड़ता है, उस फंड की ड्यू डेट तक जमा कराना पड़ता है। और अगर उसने उस फंड की ड्यू डेट तक वगैरह जमा नहीं कराया तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है कि वो उसकी इनकम बन जाती है। याद आया थोड़ा बहुत? तो देखिए क्या दे रखा है, detail of contribution received from the employee for various fund as referred in so and so section. तो अगर मान लो उसने पीएफ का पैसा काटा है या ईएसआई का पैसा काटा है तो उसकी रिपोर्टिंग यहां पे जाएगी और यहां पे लिखना पड़ेगा कि क्या वो up to the due date of that fund अगले महीने की 15 तारीख तक जमा कराया या नहीं कराया, नहीं कराया तो वो इनकम बन जाएगी। तो वो यहां पे रिपोर्टिंग में जाएगा। दैट इज द आपका क्लॉज नंबर 20। उसके बाद में क्लॉज नंबर 21 पे चलते हैं। क्लॉज नंबर 21 ये बोलता है कि please furnish the detail of amount debited to P and L account being nature of capital, personal expenditure, advertisement expenditure in documents of the political party. अब एक बात बताओ, अगर कोई भी आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर किया पी एंड एल के डेबिट में नहीं जाएगा, अगर आपने डाल रखा है उसको हटाना पड़ेगा, तो यहां पे उसकी रिपोर्टिंग होगी। कोई पर्सनल खर्चा है तो वो हटाना पड़ेगा। एडवर्टाइजमेंट अगर पॉलिटिकल पार्टी के न्यूज़पेपर, सोवेनियर या ब्रोशर में दिया तो वो डिसअलाउड होगा, तो उसकी डिटेल यहां पे देनी पड़ेगी। Amount inadmissible under section 40। Under section 40 में क्या होता है कि अगर आप किसी को कुछ पे करते हो और उसका टीडीएस नहीं काटा या टीडीएस काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया up to the due date of return filing, तो 100% और 30% खर्चा डिसअलाउड होता है, वो यहां पे आपको बताना पड़ेगा क्लॉज नंबर 21 में। उसके बाद amount debited to P and L being interest, salary, bonus, commission, remuneration, जो 40B 40BA में आपका कितना इनएडमिसिबल है। एक बात बताओ, जो भी रेम्यूनरेशन या इंटरेस्ट पार्टनर को देती है पार्टनरशिप फर्म, तो उसकी एक लिमिट होती है। इंटरेस्ट कितना अलाउ होता है, अप टू 12%, एंड रेम्यूनरेशन वो बुक प्रॉफिट बेसिस पे, बुक प्रॉफिट का one lakh fifty thousand, sorry one lakh fifty thousand और अप टू 3 लाख में क्या करते हैं उसका 90% और 1,50,000 हायर और बैलेंस वाले का 60% उतना अलाउ होता है, बाकी वाला इनएडमिसिबल है, तो वो यहां बताना पड़ेगा। और अगर एओपी बीओआई है और वो अपने मेंबर को कोई भी इंटरेस्ट रेम्यूनरेशन देती है वो सब डिसअलाउड होता है, तो यहां पे वो 40 बीए में डिसअलाउड होता है, बताना पड़ेगा। उसके साथ साथ में disallowance deemed income under section 40A3। 40A3 क्या होता है कि अगर आपने कैश में पेमेंट किया 10,000 से ज्यादा in a single day to single person, transporter को 35,000 से ज्यादा कैश में पे किया तो वो आपका डिसअलाउड हो जाएगा, यहां बताना पड़ेगा। Provision for payment of gratuity not allowed under section 40A7, अगर मान लो यहाँ प्रोविजन फॉर ग्रेचुइटी वो अलाउ नहीं होता। Any sum paid by assessee as a employer not allowed under section 40A, payment to the unregistered gratuity and PF. अब एक बात बताओ, मैंने आपको बताया था वहां पे कि अप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड है तो अलाउ होगा, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड है तो अलाउ होगा, but unapproved gratuity fund allow नहीं होता, अनअप्रूव्ड रिकॉग्नाइज फंड अलाउ नहीं होता, यूआरपीएफ अलाउ नहीं होता करके, ठीक है। या फिर आपका अनअप्रूव्ड जो अनअप्रूव्ड है वो सब अलाउ नहीं होता, तो यहां पे आपको बताना पड़ेगा रिपोर्टिंग में। उसके बाद particulars of any liability of the contingent nature की कोई लाइबिलिटी है उसका डिटेल देना पड़ेगा। उसके बाद Amount of deduction inadmissible in terms of section 14A in respect of any expenditure incurred in relation to income which does not form part of the total income, that is expenditure of the exempted income. एक बात बताओ, अगर कोई इनकम एग्जेम्प्ट है तो उसका खर्चा अलग होता है कि नहीं होता ना, तो वो डिटेल भी यहां देनी पड़ेगी। उसके बाद amount inadmissible under the proviso to section 36(1)(3, that is interest on loan capex till put to use. एक बात बताओ, कोई भी असेट एक्वायर करते हो तो उसके पुट टू यूज तक की डेट का इंटरेस्ट है वो कैपिटलाइज होगा, उसके बाद का इंटरेस्ट है वो पी एंड एल के डेबिट में जाएगा, तो इस क्लॉज में उसकी भी रिपोर्टिंग होती है करके। तो this is the clause number आपका कौन सा मैंने बोला 21। उसके बाद क्लॉज नंबर 22 क्या बोलता है, तो क्लॉज नंबर 22 बोलता है amount of interest inadmissible under section 23 of the Micro and Small Medium Enterprise Development Act 2006। तो जो आपका एमएसएमई एक्ट है 2006, उसकी एक सेक्शन होती है 23, तो उसकी 23 सेक्शन में कुछ इंटरेस्ट है वो इनएडमिसिबल होता है, तो अगर वो इनएडमिसिबल है तो वो यहां बताना पड़ेगा क्लॉज नंबर 22 में। उसके बाद क्लॉज नंबर 23 बोलता है particular of payment made to the person specified under section 40A A sub section 2 clause number B. इसका मतलब होता है कि आपको पता है रिलेटिव को जो पेमेंट करते हैं तो रिलेटिव को अगर पेमेंट किया तो रीजनेबल अलाउ होता है, अनरीजनेबल या एक्सेसिव डिसअलाउड हो जाएगा। तो जितना रीजनेबल है वो यहां पे अलाउ हो जाएगा, बट अनरीजनेबल है, एक्सेसिव है, वो यहां डिसअलाउड हो जाएगा, तो उसकी रिपोर्टिंग जाएगी क्लॉज नंबर 23 में। क्लॉज नंबर 24 में क्या होता है कि amount deemed to be profit and gain under section 33 AB 33 ABA। एक बात बताओ, आपको पता है 33 एबी वो नाबार्ड में पैसा डालते हैं, तो उसमें मैंने आपको बताया हुआ कि नाबार्ड में जो पैसा डालते हैं ना उसको विड्रॉ करते हैं तो वो tea coffee rubber development board की जो स्कीम है उसके अकॉर्डिंग उसको खर्च करना रहता है। अगर आपने उसका मिसयूटिलाइजेशन कर दिया, गलत यूज कर दिया, तो वो आप, वापस आपकी इनकम बन जाएगी। या आपने कोई प्लांट एंड मशीनरी खरीदा, वो प्लांट एंड मशीनरी आपको 8 इयर्स में नहीं बेचना, अगर बेचा तो वो आपकी इनकम बन जाएगी। तो यहां पे बेटा, या फिर आपने कोई डिपॉजिट अकाउंट था वो आपने विड्रॉ किया और उस पैसे को यूज ही नहीं किया उस प्रीवियस ईयर में, तो वो आपकी इनकम बन जाएगी। तो जब वो आपकी इनकम बन रही है ना, तो उसका यहां पे डिस्क्लोजर क्लॉज नंबर 24 में जाएगा। क्लॉज नंबर 25 क्या देखेगा सीए कि any amount of profit chargeable under section 41 and computation thereof. Section 41 होता है कि अगर मान लो आपने पहले किसी खर्चे का डिडक्शन लिया था, पहले किसी खर्चे का डिडक्शन लिया था और अब वो वापस से आपको रेमिट हो जाता है, मींस वापस से उसका रिफंड मिल जाता है, या फिर वापस से वो खर्चा जो है वो खर्चा like cease to be exist हो जाता है। 41 मैंने आपको बताया था ना, as well as bad debts वाला रिकवरी वगैरह वो सब इसमें आ जाएगा 41 में, कि आपका बैड डेट्स रिकवरी हो गया या फिर बैलेंसिंग चार्ज हो गया या साइंटिफिक research की असेट है वो लेबोरेटरी से आपने सीधा बेच दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा कि यहां पे इनकम इस सेक्शन में आएगी, तो यहां पे इसका क्लॉज नंबर 25 में इसका डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। उसके बाद में क्लॉज नंबर 26 बोलता है amount allowed and disallowed as per section 43 भी, वो टांग अड़ाने वाली सेक्शन।
ये वो टांग अड़ाने वाली सेक्शन है कि भैया आपका कितना खर्चा, वो कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पे करने पड़ेंगे, अगर आपने पे नहीं किया तो वो वापस से आपका पे नहीं किया तो वो डिसअलाउड हो जाएगा, फिर रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट के बाद में पे किया तो वो अगले साल अलाउ हो जाएगा। तो वो सब यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी इन द क्लॉज नंबर 26 में। उसके बाद क्लॉज नंबर 27, क्लॉज नंबर 27 बोलता है कि अमाउंट ऑफ सेनवेट या GST credit availed of or utilized during the previous year and its treatment in the P&L account and treatment of outstanding CENVAT or GST credit in the account. Particular of the income or expenditure of prior period credited or debited in the P&L account. तो इसमें एक तो क्या रहेगा कि आपका कितना जीएसटी क्रेडिट है, सेनवेट क्रेडिट है, वो आपने यूटिलाइज इस साल में किया है, कितना आपने यूटिलाइज नहीं किया तो उसका कैरी फॉरवर्ड कितना कर रहे हो वो डिटेल देना पड़ेगा। उसके साथ साथ में कोई भी अगर आपका प्रायर पीरियड एक्सपेंडिचर है या इनकम है जो पहले आपने नहीं लिया था, अभी आप डेबिट क्रेडिट कर रहे हो, तो बेटा ये आपको यहां पे इस वाले क्लॉज में बताना पड़ेगा, क्लॉज नंबर 27 में। उसके बाद क्लॉज नंबर सीधा 29 आएगा, 28 यहां पे नहीं है करके, ठीक है। तो देखिए क्लॉज नंबर आपका 27, ये तुम्हारा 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 21 था, उसके बाद ये तुम्हारा 27 करके, ठीक है, 26, 27, 27 हो गया। ओके, 28 मैंने इसलिए हटाया है क्योंकि वो अभी लगता नहीं है, वो एप्लीकेबल ही नहीं है। क्या दे रखा है देखिए, whether during the previous year assessee has received any property or being share of company not being the company in which public are subscribed। भाई ये सेक्शन 56(2)(7A है ना, ये पहले हुआ करती है, अब ये सेक्शन ही नहीं है, अब ये सेक्शन जो है वो है ही नहीं, इसकी जगह अब आपकी आ गई है सेक्शन 56(2)(10 करके गिफ्ट वाली सेक्शन। तो अगर आप कोई भी असेट है या कोई भी पैसा है आपको गिफ्ट में मिलता है, असेट गिफ्ट में मिलती है, लो कंसिडरेशन में मिलता है, डिफरेंस 50,000 से ज्यादा है, तो 56(2)(10 में टैक्सेबल होता है। तो जब 56(2)(10 में टैक्सेबल होता है, इसके लिए ये वाला क्लॉज मैंने यहाँ पे हटा ही दिया है। तो क्लॉज नंबर 28 है वो मैंने उधर आपको बताया ही नहीं है क्योंकि ये एप्लीकेबल आज की डेट में है ही नहीं करके, ठीक है। तो चलिए इधर देखिए आपका क्लॉज नंबर 28 क्या बोलता है, 29 क्या बोलता है, क्लॉज नंबर सीधा 29 पे चलते हैं। 29 बोलता है कि whether during the previous year the assessee received any consideration for the issue of share which exceed the fair market value of share and if yes please furnish the detail of the same. ये तुम्हारा एंजल टैक्स वाली बात कर रहा है। एंजल टैक्स क्या होता है कि अगर कोई भी कंपनी है, वो कंपनी क्या करती है, अगर क्लोजली हेल्ड कंपनी है, अपने शेयर प्रीमियम पे इशू करती है और इशू प्राइस जो है वो अगर मान लो फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा है तो issue price minus fair market value का जो डिफरेंस है ना, वो डिफरेंस पे टैक्स लगेगा। किसको? कंपनी को। कंपनी को टैक्स लग जाएगा under income from other sources. तो अगर ऐसा हुआ है तो क्लॉज नंबर 29 में उसकी रिपोर्टिंग जाती है।
उसके बाद क्लॉज नंबर 29 ए में क्या जाता है, अगर एडवांस मनी फॉरफिट कर दिए, आपको पता है एक सेक्शन होती थी 56(2)(9 करके कि 1/4/2014 के बाद अगर एडवांस मनी फॉरफिट किए तो सीधा अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगा, तो वो यहां पे जाएगा। एंड 29 बी में जाता है गिफ्ट वाला कि अगर मान लो 56(2)(10 में आपके हाथ में कुछ टैक्सेबल हो रहा है या नहीं, मींस गिफ्ट या लो कंसिडरेशन पे कोई प्रॉपर्टी एक्वायर करते हो तो उसके बारे में जो है वो यहां पे जाएगा एंड टैक्सेबल हो जाएगा अंडर सेक्शन 56(2)(10 में अगर टैक्सेबल हो रहा है तो उसकी रिपोर्टिंग यहां पे करनी है। उसके बाद क्लॉज नंबर 30 पे चलते हैं। अब एक बात समझना, क्लॉज नंबर 30 है ना, वो बोलता है कि detail of any amount borrowed on hundi और any amount due thereof including interest on the amount borrowed repaid otherwise than account payee cheque, section 69D। 69D क्या होता है, अगर आप हुंडी लोन लेते हो या फिर आप हुंडी लोन का रीपेमेंट करते हो कैश में। हुंडी लोन क्या होता है, एक प्रोमिसरी नोट है। अब आपने किसी को प्रोमिसरी नोट दे दिया और उससे लोन ले लिया कैश में, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा कि आप अगर अकाउंट पे चेक को छोड़ के आप कैश में हुंडी लोन लेते हो या उसका रीपेमेंट किया है तो यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट उसका क्या करेगा, रिपोर्टिंग करेगा। उसके बाद एक क्लॉज नंबर थर्टीन ए, थर्टी ए है, थर्टी ए क्लॉज है, ये प्राइमरी एडजस्टमेंट से रिलेटेड है। Primary adjustment and secondary adjustment, transfer pricing का याद आया कि प्राइमरी एडजस्टमेंट क्या होता है कि अगर मान लो आपका आर्म लेंथ प्राइस आपके एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस से ज्यादा है और आर्म लेंथ प्राइस है वो आपके एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस से ज्यादा है और आर्म लेंथ प्राइस और, अ, जो एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस के बीच में डिफरेंस होता है वो आपकी इनकम में जुड़ जाता है, that is called primary adjustment. अब एक बात समझना, जो प्राइमरी एडजस्टमेंट का जितना पैसा होता है उसको अपन एक्सेस मनी बोलते हैं। वो आपको पता है आपको नॉन रेजिडेंट एसोसिएट एंटरप्राइज से इंडिया में रिपेट्रिएट करना पड़ेगा और अगर आप रिपेट्रिएट कितने डेज में करना पड़ेगा, 90 डेज में करना पड़ेगा। 90 डेज का जो टाइम लिमिट है वो अलग-अलग जगह अलग-अलग टाइम था, अपन ने देखा था। अगर उतने नहीं करते हो तो फिर आपका डीम्ड लोन माना जाएगा और डीम्ड लोन माना जाएगा तो आपको इंटरेस्ट इनकम है वो आपको हमेशा ऐड करनी पड़ेगी। उसकी पूरी रिपोर्टिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट यहां करेगा in the clause number 30 A करके। तो देखिए क्या दे रखा है, whether primary adjustment to the transfer pricing under section 92C has been made during the previous year, क्या प्राइमरी एडजस्टमेंट हुआ है, यस और नो। अगर यस है then please furnish the following detail, under which clause primary adjustment कौन से क्लॉज में हुआ है, मींस असेसी ने ओन मोशन किया है या फिर मान लो एओ ने किया है या फिर मान लो अप्पा की वजह से हुआ है या फिर मान लो क्या बोलते हैं सेफ हार्बर रूल की वजह से हुआ है, तो वो बताना पड़ेगा किस वजह से हुआ है primary adjustment. Amount of primary adjustment कितना है and whether the excess money available with associate enterprise is required to be repatriated in India और नॉट, क्या पैसा इंडिया में लाना बाकी है या नहीं है, whether the excess money has been repatriated within the prescribed time limit or not, and if no then imputed interest income of such excess money has to not been repatriated within the prescribed time limit. अगर वो पैसा इंडिया में नहीं ला गया, लाया तो उसको क्या डीम्ड लोन माना है या नहीं माना, और मान के और आपका इंटरेस्ट इनकम कितना बनना चाहिए वो कितना यहां पे आएगा वो आपको बताना पड़ेगा।
उसके बाद ऐसे का ऐसे एक तुम्हारा क्लॉज नंबर है थर्टी बी करके, और थर्टी बी क्लॉज क्या बोलता है पता है, नाइनटी फोर बी, वो पता है interest, excess interest, EBITDA, earning before interest tax depreciation and amortisation का थर्टी परसेंट तक इंटरेस्ट अलाउ होता है अगर आप एसोसिएट एंटरप्राइज को पे करते हो तो, और वो वन लाख से ज्यादा, वन करोड़ से ज्यादा का इंटरेस्ट है तो वो वाला मतलब थर्टी परसेंट तक अलाउ होता है, उसके ऊपर वाला डिसअलाउड होता है। पता है, याद आया, total interest minus thirty percent of EBITDA और interest paid to associate enterprise whichever is lower है वो डिसअलाउड हो जाएगा। याद आया एक्सेस इंटरेस्ट वाला। तो ये वो वाले उसकी रिपोर्टिंग यहां पे जाएगी in the clause number thirty B करके। इसमें देखिए क्या दे रखा है, whether the assessee has incurred expenditure during the previous year by way of interest or of the similar nature exceeding one crore or not. क्या वन करोड़ से ज्यादा का इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर है जो एसोसिएट एंटरप्राइज थीन कैपिटलाइजेशन, याद करो थीन कैपिटलाइजेशन, क्या वो है या नहीं है? अगर है तो amount of expenditure by way of interest और सिमिलर नेचर कितना है, earning before interest and tax amortisation कितना है, amount of expenditure by way of interest which exceed thirty percent of EBITDA कितना है, detail of interest expenditure brought forward last year का कितना था और इस साल जो इंटरेस्ट अगर है उसको कैरी फॉरवर्ड आप कितना करोगे, क्योंकि एट ईयर्स तक उसको आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। इसका रिपोर्टिंग थर्टी बी में जाएगा। उसके बाद थर्टी सी जो है ये आपके गार्ड से रिलेटेड है। यहां पे देखेगा चार्टर्ड अकाउंटेंट कि whether the assessee has entered into the impermissible avoidance arrangement और नॉट, क्या आईए लग रहा है या नहीं, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट यहां देखेगा। And if yes then please specify nature of impermissible avoidance arrangement and amount of tax benefit in the previous year arising in aggregate all the parties of the agreement, कि भैया कितना टैक्स बेनिफिट मिल रहा है, गार लग रहा है या नहीं, उसका रिपोर्टिंग यहाँ पे थर्टी सी में जाएगा। उसके बाद क्लॉज नंबर थर्टी वन, ये तो तुम्हारा सबसे फेमस क्लॉज है और आपके ऑफिसेज में वगैरह ये यूज होता रहा है, ये आपके ऑफिसेज वगैरह में यूज होते रहा है। ये थर्टी वन जो है ये क्लॉज आपके ऑफिस में वगैरह आता है, दैट इज द आपका कैश लोन वाला, कि क्या ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा आप कोई भी, आपको पता है मैंने two sixty nine S S, two sixty nine T, two sixty nine S T पढ़ाया था, तो वो वाला जो रिपोर्टिंग है वो इस वाले क्लॉज में जाएगा। तो देखिए, reporting of the each loan or deposit and amount exceeding the limit specified in section 269 SST taken or accepted or repaid during the previous year। और किसी भी पर्सन से आपको पता है टू लाख या उससे ज्यादा आप कैश में एक्सेप्ट नहीं कर सकते, टू लाख या उससे ज्यादा आप किसी से भी कैश में एक्सेप्ट नहीं कर सकते। अगर आप कैश में एक्सेप्ट करते हैं तो वो वायलेशन होगा, उतना का उतना पेनल्टी लग जाएगा। तो देखिए, reporting of the each receipt और payment in an amount exceeding the limit specified in section 269 ST, that is 2 lakh, in aggregate from a person in a day in respect of single transaction or a single event। याद है वो मैंने बोला था कि शादी से रिलेटेड पहले हॉल बुक कराया, फिर खाना बुक कराया, फिर ये कराया, टू लाख का लिमिट हो गया, तो इन सिंगल इवेंट से रिलेटेड।
In respect of transaction relating to one event or occasion from a person during the previous year where such receipt or otherwise then account pay check, bank draft or use of electronic clearing system, तो वो यहाँ पे रिपोर्टिंग जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्लॉज नंबर 32, देखो क्लॉज में कोई डिफिकल्टी नहीं है, ये वही क्लॉज है जो अपन इनकम टैक्स में कहीं ना कहीं पढ़ चुके हैं, वही क्लॉज है जो इनकम टैक्स में कहीं ना कहीं पढ़ चुके हैं। अब आप बोलोगे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा करके, ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा, जब मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा। उसमें यही पूछा जाएगा कि भाई ऐसा ऐसा था और असेसी ये बोल रहा था और मान लो चार्टर्ड अकाउंटेंट को ये लगता है, तो आपको आंसर में ये करना है कि एक तो रिपोर्ट करना पड़ेगा करेंगे, और आपको देखना है चार्टर्ड अकाउंटेंट की गलती है या नहीं। अगर गलती है तो आपको पता है आपने जो पढ़ा हुआ है चार्टर्ड अकाउंटेंसी एक्ट करके, आपने क्या प्रोफेशनल एथिक्स पढ़ा हुआ है, तो प्रोफेशनल एथिक्स के जो शेड्यूल में क्या वहां पे वो उसने कुछ गड़बड़ किया है या नहीं, क्या उसको गिल्टी प्रूव करेंगे या नहीं, तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे, कैसे आएंगे अपन क्वेश्चन करेंगे तब आपको मैं समझाऊंगा। चलिए क्लॉज नंबर 32 है, वो क्या बोलता है, ये आपके पुराने लॉसेस से रिलेटेड है, पुराने लॉसेस, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन, उससे रिलेटेड। तो देखिए detail of brought forward losses, depreciation allowance to the extent it is available, पुराने लॉसेस कितने हैं वो यहां पे बताने पड़ेंगे। Whether a change in share holding of a company has taken place, that is section 79, set off carry forward वाले टॉपिक में था, पता है कि अगर कोई भी कंपनी है, क्लोजली हेल्ड कंपनी, उसका जिस ईयर में लॉस होता है और जिस ईयर में उसको सेट ऑफ कर रहे हैं, उन दोनों ईयर में उनका जो क्या बोलते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न है, एटलीस्ट 51% शेयर होल्डिंग सेम पर्सन के पास होना चाहिए। अगर उस उतना है तो ही वो लॉसेस को सेट ऑफ कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। याद आया? तो उसका अगर है तो वो रिपोर्टिंग करना पड़ेगा। Whether the assessee has incurred any speculative loss है या नहीं है, तो वो आपको यहां पे बताना पड़ेगा। Whether the assessee has incurred any specified business, जो 14 बिजनेस है उससे रिलेटेड कोई लॉस इंकर किया है नहीं, वो आपको यहां पे बताना पड़ेगा इन द क्लॉज नंबर 32 में। उसके बाद क्लॉज नंबर 33 क्या बोलता है, section wise detail of the deduction if any admissible under chapter 6A और chapter 3 that is the section ten double A. तो टेन डबल ए का डिडक्शन और as well as ATC, ATD, AT, जो भी तुम्हारे ATTTA, TTB, QQB, RRB, IA, IB, जितने डिडक्शन है उसकी डिटेल आपको देनी पड़ेगी इन द क्लॉज नंबर 33 में। उसके बाद क्लॉज नंबर तुम्हारा 34, 34 है, ये इंटरेस्टिंग है, ये टीडीएस टीसीएस से रिलेटेड बात करेगा कि टीडीएस टीसीएस आपने सही से काटा है नहीं काटा, कितना जमा कराया, कितना शॉर्ट डिडक्शन हुआ, उसमें सीए को पूरा रिपोर्टिंग क्लॉज नंबर 34 में करना पड़ेगा। तो देखिए, whether the assessee is required to deduct or collect tax as per the provision of chapter 17B और chapter 17BB में टीडीएस टीसीएस लग रहा है या नहीं लग रहा वो बताना पड़ेगा। इफ यस देन आपको बताना पड़ेगा whether assessee is required to furnish the statement of TDS TCS, क्या टीडीएस टीसीएस रिटर्न फाइल करने हैं या नहीं वो बताना पड़ेगा। And whether the assessee is liable to pay interest, क्या उसको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा या नहीं। जैसे मान लो लेट टीडीएस काटा या लेट जमा कराया तो कितना काटा क्या है उसका डिटेल यहां पे देना पड़ेगा। उसके बाद क्लॉज नंबर 35, In case of the trading concern, अगर आपका कोई ट्रेडिंग कंसर्न है तो उस पर्टिकुलर केस में give the quantitative detail of the principal item of goods trade. आप जो भी principal item of goods trade है उसकी क्वांटिटेटिव डिटेल भी देनी पड़ेगी कि ओपनिंग स्टॉक कितने क्वांटिटी में था, परचेज कितना क्वांटिटी में हुआ, सेल्स कितना क्वांटिटी में हुआ, क्लोजिंग स्टॉक कितना है, शॉर्टेज एक्सेस कितना है, वो भी बताना पड़ेगा। In case of the manufacturing concern, give quantitative detail of the principal item of the raw material as well as the finished goods और बाय प्रोडक्ट। तो आपको क्वांटिटेटिव डिटेल भी देना पड़ेगा। अगर मान लो आप किसी गुड्स में ट्रेड कर रहे हो तो क्वांटिटेटिव डिटेल्स है वो आपको देना पड़ेगा प्रिंसिपल आइटम का, जो मेन आइटम होती है उसका। चलिए उसके बाद क्लॉज नंबर 36 ए क्या बोलता है? क्लॉज नंबर 36 ए बोलता है कि whether the assessee has received any amount of the deemed dividend under section 222E। 222E क्या बोलता है पता है कि अगर कोई क्लोजली हेल्ड कंपनी है, वो क्लोजली हेल्ड कंपनी किसी को लोन और एडवांसेस देती है किसी शेयर होल्डर को या किसी कंसर्न को देती है, उस कंसर्न के उस शेयर होल्डर का वहां सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, या किसी रिलेटिव को देती है उस शेयर होल्डर के बिहाफ पे या बेनिफिट के लिए, तो उस पर्टिकुलर केस में to the extent accumulated profit of the company वो क्या माना जाएगा, डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा अंडर सेक्शन 222E में। उसके बाद इफ यस तो आपको कितना अमाउंट रिसीव हुआ, डेट ऑफ रिसिप्ट है, वो यहां पे रिपोर्टिंग करेंगे। उसके बाद क्लॉज नंबर 37, क्लॉज नंबर 37 ये बोलता है कि क्या कॉस्ट ऑडिट लग रहा है या नहीं, मींस असेसी पे कॉस्ट ऑडिट, जैसे ऑडिट में आपने देखा होगा कुछ लिमिट होती है कि उन उन कंपनीज को कॉस्ट ऑडिट कराना पड़ता है, तो कॉस्ट ऑडिट आ रहा है या नहीं असेसी पे, वो क्लॉज नंबर 37 में रिपोर्टिंग होगा। तो whether any cost audit was carried out और not, if yes then give the detail of any of disqualification और disagreement on any matter, item, value, quantity may be reported or identified by the cost auditor. तो कॉस्ट ऑडिटर की रिपोर्ट के बेसिस पे यहाँ पे ये चार्टर्ड अकाउंटेंट TAX AUDIT में ये बताएगा कि भैया उस कॉस्ट ऑडिट की वजह से क्या-क्या चेंजेस आए हैं। उसके बाद में क्लॉज नंबर 38, क्लॉज नंबर 38 बोलता है whether any audit was conducted under central excise act. क्या सेंट्रल एक्साइज एक्ट 1944 में एक्साइज में कुछ ऑडिट हो रही है नहीं? If yes, then give detail of any disqualification or disagreement or any matter, item, value, quantity as may be reported, identified by the auditor. अब उसके साथ साथ में क्लॉज नंबर 40 में कुछ आपको रेशियोज बताने पड़ते हैं। रेशियोज क्या? तो detail regarding the turnover as well as the gross profit ratios वगैरह आपको बताने पड़ेंगे for the previous year and preceding previous year में। इस दो साल का कंपैरेटिव एनालिसिस रहेगा, लास्ट ईयर के as well as current year के कौन से टोटल टर्नओवर कितना है, gross profit to turnover ratio क्या है, net profit to turnover ratio क्या है, stock in trade to turnover ratio क्या है, material consume to finish goods produce है उसका टर्नओवर उसका रेशियो क्या है। तो ये रेशियो आपको इंडिकेट करने पड़ते हैं TAX AUDIT रिपोर्ट में। उसके बाद क्लॉज नंबर 41 पे चलते हैं।
क्लॉज नंबर 41 बोलता है कि please furnish the detail of the demand raise और refund issue during the previous year under, under any tax law other than income tax act 1961 along with the detail of relevant proceeding. तो देखो इस साल में अगर आपकी कोई डिमांड आई है किसी और लॉ में, इनकम टैक्स में नहीं, under any tax laws other than the income tax act 1961, अगर मान लो आपके जीएसटी की कोई डिमांड थी या जीएसटी का कोई रिफंड था तो उसका रिपोर्टिंग यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट करेगा। उसके बाद क्लॉज नंबर 42 बोलता है कि whether the assessee is required to furnish the SFT और not in the form 61, 61A, क्या SFT and reportable account file करना है, यानी एसएफटी आपको पता है ना, जैसे बैंक्स वगैरह को एसएफटी फाइल करना पड़ता है, रजिस्ट्रार ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी को एसएफटी रिपोर्टेबल अकाउंट फाइल करना पड़ता है, तो वो करना है क्या नहीं करना, अगर करना है तो उसकी डिटेल यहां पे देनी पड़ेगी। उसके बाद क्लॉज नंबर 43 है, ये कंट्री बाय कंट्री रिपोर्टिंग से रिलेटेड है कि क्या असेसी पे कंट्री बाय कंट्री रिपोर्टिंग लग रहा है या नहीं, और सीबीसी रिपोर्टिंग लग रहा है तो क्या इन्होंने वो रिपोर्ट किया है ट्रांजैक्शन या नहीं की है, मतलब वो सीबीसी रिपोर्ट फाइल की है या नहीं की, पेरेंट एंटिटी कौन सी है, कॉन्स्टिट्यूएंट एंटिटी कौन सी है, वो सब बताना पड़ेगा। तो देखिए whether the assessee or its parent entity or alternate reporting entity is liable to furnish the report under section 286, CBC reporting लग रहा है या नहीं लग रहा, इफ नो तो, तो खत्म हो जाती है बात, yes then please furnish the following detail whether report has been furnished by assessee or parent entity or alternate reporting entity, name क्या है पेरेंट एंटिटी का या alternate reporting entity का, and date of furnishing of report उन्होंने कब फाइल की है, और लास्ट क्लॉज होता है breakup of the total expenditure of the entity registered और not registered under the GST. क्या आपका जो एक्सपेंडिचर है रजिस्टर्ड और नॉट रजिस्टर्ड अंडर जीएसटी में कितना एक्सपेंडिचर हुआ है उससे related. Specifying the total amount of expenditure incurred during the year, आपने जो खर्चे किए हैं, expenditure in respect of entities registered under GST relating to goods and service exempt from GST relating to the entities falling under composition scheme relating to the other entity and other payment to the registered entities. Expenditure relating to entity not registered under GST also need to be specified. तो कुल मिला के आपके एक्सपेंडिचर का ब्रेकअप है वो यहाँ पे देना पड़ता है इन द आपके क्लॉज नंबर 44। तो ये इतने सारे आपके सेक्शन, वो क्या बोलते हैं, फॉर्म नंबर 3 CD है उसके क्लॉजेस है। तो आप देखोगे तो इतने सारे क्लॉजेस है ये आपके फॉर्म नंबर 3 CD। अब आप बोलोगे ये फॉर्म कहाँ मिलेगा करके, ठीक है, आपको चाहिए तो ये फॉर्म आपको गूगल पे मिल जाएगा, जस्ट सर्च करिए कि फॉर्म नंबर 3 CD, तो आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट पे लेके जाएगा और वहां से ये फॉर्म आपको मिल जाएगा। तो मैंने क्या बताया, अभी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से पहले जो मैंने बताया उसको एक बार क्विकली रिवाइज करा देता हूँ। ब्रेक से पहले मैंने क्या बताया है, सबसे पहले ऑडिट, TAX AUDIT कब होती है, TAX AUDIT जो है वो कौन करता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट करेगा, ये तो आपने ऑलरेडी वहां पढ़ा हुआ है ऑडिट वाले सब्जेक्ट में।
उसके बाद TAX AUDIT में कौन कौन से फॉर्म आएंगे, देखो जिसकी ऑलरेडी ऑडिट कहीं होती है तो थ्री सी ए और थ्री सी डी, नहीं होती है तो three C B and three C D करके, ठीक है। और थ्री सी डी के बहुत सारे क्लॉजेज है वो मैंने आपको बताए। बेसिकली क्लॉजेज में आपको कोई नंबर वगैरह याद रखने की जरूरत नहीं, अगर याद होता है तो कर लेना। ऑफिस में जैसे आपने ऑडिट किया होगा तो बहुत सारे लोगों को कुछ क्लॉजेज है वो याद रहेंगे। चलिए ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद में मैं कंटिन्यू करूंगा क्वेश्चंस के साथ में और जो केस स्टडीज दे रखी है आईसीएआई ने, तो मैं लूंगा अभी ब्रेक, और ब्रेक के आने के बाद मैं आपको क्या सिखाने वाला हूं, तो ब्रेक के बाद में हम सीधे चलेंगे कंपाइलर में जो क्वेश्चंस दे रखे हैं। दो क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, क्वेश्चन नंबर वन कर चुके हैं, क्वेश्चन नंबर टू कर चुके हैं, तो बाकी वाले जो चार क्वेश्चन है वो अपन करेंगे। और उसके साथ साथ में इंस्टीट्यूट ने कुछ केस स्टडीज दे रखी है, कुछ केस स्टडीज आपके लिए दे रखी है, फाइव केस स्टडीज है वो अपन डिस्कस करेंगे। तो चलिए ब्रेक लीजिए दस मिनट का, उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। Bye, take care. Yes people, done with your break. आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। तो चलिए ब्रेक से पहले हमने यहाँ पे क्लॉज बाय क्लॉज एनालिसिस किया था कि कौन से क्लॉज में कौन सी रिपोर्टिंग जाती है। अब आपका डाउट ये रहेगा कि सर क्या ये क्लॉज नंबर हमको याद करने पड़ेंगे, क्या जो क्लॉज नंबर है ये हमको याद करने पड़ेंगे? तो मैं एक बात बताऊं, देखो सब क्लॉज नंबर तो 44 याद तो हो नहीं सकते, बट इसमें से क्या करना, कुछ कुछ ऐसे क्लॉज नंबर है जो आप याद करने की कोशिश करना। तो चलिए हम एक काम करते हैं, उसको याद करने की कोशिश करते हैं, बिकॉज क्या होता है ना, अगर मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है और वो क्लॉज नंबर के साथ अगर आप लिख लेते हो कि यार क्लॉज नंबर 17 है और वो 17 किससे रिलेटेड है, एसडीवी से रिलेटेड है करके, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है कि एग्जामिनर आपको मार्क्स है वो पूरे देगा। तो हमेशा अगर आप क्लॉज नंबर लिखते हो तो आपको जो मार्क्स है वो ज्यादा मिलने के चांसेस रहते हैं। तो चलो सर कौन कौन से क्लॉज है हमको मार्क करा दो, तो चलो मैं आपको मार्क करा देता हूं जो क्लॉज नंबर आपको याद रखने हैं करके, ठीक है। तो चलिए सबसे पहली चीज तो देखो ये प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर ये वाले कोई क्लॉज आने वाले हैं नहीं। अब इसमें से कौन कौन से क्लॉज आ सकते हैं तो वो अपन एक काम करते हैं, मैं आपको मार्क करके दे देता हूं कि वो वाला क्लॉज है वो आपको याद रखना और कैसे आप याद रखोगे, कुछ ना कुछ ऐसे ही जोड़ दो उससे तो आपको याद रह जाएगा। तो चलिए अपन एक बात बताऊं मैं आपको, सबसे पहले तो आप एक क्लॉज नंबर याद रखोगे, क्लॉज नंबर 17 करके, क्लॉज नंबर 17, 17, 17 मतलब 17, 17 मीन्स एसडीवी। तो एक काम करो ना, 17 का मतलब क्या होता है, खतरा। और खतरा हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हो या प्रॉपर्टी बेचते हो और उसका जो कंसिडरेशन है वो एसडीवी अगर उससे ज्यादा है 110% से, तो उसका रिपोर्टिंग जाएगा। तो 17 खतरा, खतरा किसमें, इमूवेबल प्रॉपर्टी में। तो इसको आप कैसे भी करके लिंक करके याद रखिए, क्योंकि हो सकता है इससे रिलेटेड आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो क्लॉज नंबर 17 खतरा, खतरा का मतलब क्या, एसडीवी करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में अगर आपको मैं क्लॉज की बात करूं तो क्लॉज नंबर जो 18 है, 18 का मतलब है डेप्रीशिएशन।
सो 18 वाला जो क्लॉज है that is related to the depreciation, के इस साल डेप्रिसिएशन कितना अलाउ होगा, ब्लॉक में कितना एडिशन हुआ, कितना डिलीशन हुआ। So this is all about the block of asset depreciation. अब एक बात बताओ, तो 18 को ऐसे याद करोगे कि देखो 18 साल की उम्र में क्या होता है, आप डेप्रिशिएट हो जाते हो ना। 18 साल की उम्र तक अपनी लाइफ है वो बहुत बढ़िया चल रही थी, 18 साल की उम्र तक अपनी लाइफ है वो बहुत बढ़िया चल रही थी, और उसके बाद में 18 साल के बाद हम डेप्रिशिएट होने लग जाते हैं और बहुत सारी जिम्मेदारियां आने लग जाती है करके, ठीक है, ब्लॉक हो जाते हो आप कहीं ना कहीं पे करके। तो आप ऐसे करोगे 18 साल में कहीं ना कहीं ब्लॉक हो ही जाते हो, कोई ना कोई किसी ना किसी के साथ में कनेक्शन बैठ जाता है, ब्लॉक हो जाते हो, कोई एडिशन होता है लाइफ में, किसी का डिलीशन होता है, बट ब्लॉक हो जाते हो 18 साल की एज में। तो क्लॉज नंबर 18 is a block, block of asset से रिलेटेड मींस डेप्रिसिएशन से रिलेटेड है, ब्लॉक ऑफ असेट से रिलेटेड है। तो 18 साल की एज में हम क्या कर जाते हैं, ब्लॉक हो जाते हैं कहीं ना कहीं, कोई तुम्हारी गर्लफ्रेंड बन जाती है, बॉयफ्रेंड बन जाती है, ब्लॉक हो जाते हो, कोई एडिशन होता है लाइफ में, किसी का डिलीशन होता है, कहीं पे आपको क्या बोलते हैं चेंज हो जाते हो, change in the exchange rate, उसके साथ साथ में कहीं पे आपको सब्सिडी गवर्नमेंट ग्रांट भी मिल सकता है। तो ये तुम्हारा क्लॉज नंबर 18 है, इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। तो क्लॉज नंबर 17 का कौन सा था, 17 मतलब खतरा, एसडीबी वाला। क्लॉज नंबर 18, 18 साल में डेप्रिशिएट होते हो, ब्लॉक हो जाते हो आप। 18 साल में जो है वो अपन ब्लॉक हो जाते हैं, किसी ना किसी के साथ में गुलू गुलू हो जाता है, मिस प्यार हो जाता है, और उसके बाद में लाइफ में कोई डिलीशन होता है, किसी का एडिशन होता है, वैसा सब होता है। That is the clause number 18। उसके बाद में अगर मैं बात करूं कौन सा क्लॉज आपको याद रखना चाहिए, तो क्लॉज नंबर 21 आप याद रखोगे। 21 है 21 साल की एज में, 21 साल की उम्र में, ये 21 साल की उम्र है ना, उसमें आप बिगड़ जाते हो, बिगड़ जाते हो। मीन्स यहाँ पे बहुत सारी चीजें क्या होती है, डिसअलाउड हो जाती है करके, ठीक है, कोई बहुत सारी चीजें डिसअलाउंस से रिलेटेड है, बिगड़ जाते हैं, तो बहुत सारी चीजें है वो डिसअलाउड होती है। क्या होती है, डिसअलाउड होती है। तो क्लॉज नंबर 21 है दैट इज रिलेटेड टू बिगड़ना, कि बिगड़ जाते हो। अब 21 में बहुत बार क्या होता है, अगर आप चाहो तो 21 को थोड़ा ऐसे इसका सब क्लॉज वाइज भी याद रख सकते हो। कैसे, दो तीन चीजें याद रखनी है। एक तो 21 का जो सब क्लॉज नंबर बी होता है ना, 21 का बी, बी का मतलब होता है जो सेक्शन 40 में डिसअलाउड होता है, सेक्शन 40 मतलब टीडीएस। तो आप ऐसे याद रख सकते हो, एक तो 21 की एज में आप बिगड़ जाते हो, बिगड़ का मतलब डिसअलाउंस, डिसअलाउड हो जाओगे करके, ठीक है, बिगड़ जाओगे, डिसअलाउंस होगा। और 21 बी, बी का मतलब होता है बड़े बड़े पेमेंट, बड़े बड़े पेमेंट करते हो तो उस पर टीडीएस काटना पड़ता है। अगर आपने टीडीएस नहीं काटा या काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया तो 100% 30% डिसअलाउड हो जाएगा। तो उसको आप ऐसे याद रखोगे, 21 में बिगड़ जाते हैं, डिसअलाउ हो जाते हैं करके, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी को वगैरह सब आप ये डोनेशन वगैरह देते हो तो ये सब इनएडमिसिबल हो जाते हैं करके, ठीक है। अब एक बात समझना, तो मैंने आपको बोला ये देख पॉलिटिकल पार्टी वगैरह लिखा हुआ ना, तो आप क्या करते हो 21 की एज में, अच्छा आप ऐसे भी याद रख सकते हो, नहीं 21 के बाद वोटिंग राइट तो 18 के बाद मिल जाता है, छोड़ो। तो एक बात बताओ, 21 की एज में आप बिगड़ जाते हो, डिसअलाउड हो जाता है, और 21 का जो बी है, बी का मतलब बड़े बड़े पेमेंट करते हो, क्या करते हो, बड़े बड़े पेमेंट करते हो, और बड़े बड़े पेमेंट करते हो तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा कि आपका डिसअलाउड हो जाएगा, टीडीएस नहीं काटा तो।
इसका डी वाला क्लॉज भी याद रखने की कोशिश करना कि डी 21 डी का मतलब होता है in a single day single person को 10,000 से ज्यादा का पेमेंट किया तो वो डिसअलाउड हो जाता है ना कैश वाला। तो डे इन अ डे करके डी, डी 21 डी, डी का मतलब डे इन अ डे अगर 10,000 से ज्यादा या ट्रांसपोर्टर को 35,000 से ज्यादा तो वो डिसअलाउड होगा। इसका रिपोर्टिंग आपका 21 डी में जाएगा। तो आप इसको ऐसे कनेक्ट करके याद रख सकते हो, ठीक है। तो मैंने कौन कौन से याद करने को बोला, देखो 17 का मतलब खतरा एसडीबी वाला, उसके बाद अठारह, 18 साल की बाली सी उम्र में आप डेप्रिशिएट होने जाते हो, ब्लॉक में, में बंद जाते हो कहीं ना कहीं, ठीक है। कोई एडिशन होता है कोई डिलीशन होता है, तो ये ब्लॉक ऑफ असेट डेप्रिसिएशन से रिलेटेड था 18। उसके बाद सीधा 21, 21 में जो है वो आप बिगड़ जाते हो, क्या हो जाते हो, बिगड़ जाते हो 21, ठीक है। तो 21 में बिगड़ जाते हो डिसअलाउड हो जाएगा। अब ये डिसअलाउंस में 21 बी मतलब बड़े बड़े पेमेंट करोगे तो उस पर आपको टीडीएस काटना पड़ेगा, नहीं काटा तो डिसअलाउड हो जाएगा। 21 डी जो है वो in a single day single person को, सिंगल डे में सिंगल पर्सन को अगर आप मान लो सिंगल डे में सिंगल पर्सन को 10,000 से ज्यादा का कैश में पेमेंट करोगे तो वो डिसअलाउड हो जाएगा। तो इतना सा आप इसको यहाँ पे याद रख सकते हो। तो 21 वाला क्लॉज है वो आप ऐसे याद रख सकते हो करके, ठीक है। चलो 21 के बाद में मैं बताऊं ना आपको जो क्लॉज याद रखना है दैट इज द, आप याद रख सकते हो 29B, 29B, 29B है, ये गिफ्ट से रिलेटेड है, 56 210। एक बात बताओ, शादी पे गिफ्ट मिलता है तो टैक्सेबल नहीं होता एंड ऑल दैट इज आपका 56 210। तो आजकल क्या होता है ना, देखो 29 की एज में आप बीवी लाते हो तो 29, देखो पहले होता था जब आप 23 24, अभी देखो आप जो है वो ब्लॉक हो जाते हो, वो 18 में हो जाते हो, ठीक है। उसके बाद 21 में तो बिगड़ जाते हो, डिसअलाउड हो जाता है। बट शादी जो होती है ना वो कब होती है, आजकल 29 की एज में होती है। आपने देखा होगा हमारे शुभम सर है, इतनी एज हो गई है, हम लड़की ढूंढ रहे हैं करके, ठीक है। अब मैंने कहा अभी ढूंढ लो नहीं तो फिर मिलेगी ही नहीं। तो अब 29 बी में तो वो बोले मैं शादी कर ही लूंगा, तो 29 में बीवी ढूंढने लग जाते हैं, शादी करने लग जाते हैं, और शादी का मतलब गिफ्ट वगैरह शादी पे मिलता है तो वो एग्जेम्प्ट होगा। तो ऐसे आप 29 बी है उसको आप याद रख सकते हो करके, ठीक है। उसके बाद में आपका क्लॉज नंबर 30 करके, ठीक है, 30 का ए एंड 30 का बी करके, ठीक है, 30 का ए एंड 30 का बी। पहली चीज तो ये 30 का क्लॉज है ना, इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। आप एक काम करिए, 30 जो है ना, ये 30, 30 ए एंड बी, ये आपका पहली चीज तो ये रिलेटेड किससे रिलेटेड है, ट्रांसफर प्राइसिंग से रिलेटेड है, इंटरनेशनल टैक्सेशन से रिलेटेड है। तो आप ऐसे याद रखिए, पहली चीज तो एक बात बताओ, आज अपना जो पेपर नंबर 7 है उसमें इंटरनेशनल टैक्सेशन का सेपरेटली वेटेज नहीं है, बट मैंने आपको पढ़ाते टाइम बोला था कि अप्रोक्स 30 मार्क्स का इंटरनेशनल टैक्सेशन आएगा। तो अप्रोक्स 30 मार्क्स का इंटरनेशनल टैक्सेशन आएगा, अप्रोक्स आपका 30 मार्क्स का जो है वो इंटरनेशनल टैक्सेशन आएगा। तो आप ऐसे याद रखिए 30 मार्क का इंटरनेशनल टैक्सेशन, तो इंटरनेशनल टैक्सेशन से रिलेटेड क्लॉज है वो क्लॉज नंबर 30 में है। 30 ए को आप ऐसे याद रखिए कि 30 ए का मतलब एसोसिएट एंटरप्राइज। तो एसोसिएट एंटरप्राइज को अगर आप कोई भी जो है क्या बोलते हैं प्राइमरी एडजस्टमेंट होता है एसोसिएट एंटरप्राइज के साथ, जो प्राइमरी एडजस्टमेंट है वो प्राइमरी एडजस्टमेंट आपका 30 ए में, primary adjustment and secondary adjustment, that is section 92 CE वाला।
तो 92 सीई वाला that is related to the primary adjustment. तो 30 को आप ऐसे याद रखोगे करके, ठीक है, 30 को आप कैसे याद रखोगे कि 30 जो है पहली चीज इंटरनेशनल टैक्सेशन से रिलेटेड है, 30 ए इज एसोसिएट एंटरप्राइज के साथ में आपको पता है वो रिपेट्रिएट पैसा करना पड़ता है एसोसिएट एंटरप्राइज से and all, so that is 92 C transfer pricing में पड़ा था वो। उसके बाद में 30 बी है, उसको आप 94 बी से कनेक्ट करके याद रखो। 94 बी, 94 बी में क्या था बेटा, 94 बी में पता है वो 1 करोड़ से ज्यादा का एसोसिएट एंटरप्राइज को इंटरेस्ट पे करते हो तो इबिटा का 30% है वो अलाउ होता है एंड ऑल, तो वो तो 30 बी 94 बी कनेक्टेड है ना दोनों, 34 बी, 30 बी एंड 94 बी। तो 30 बी जो क्लॉज नंबर है वो 94 बी से रिलेटेड, और 30 को ऐसे याद रखो इंटरनेशनल टैक्सेशन 30 मार्क्स का आता है, 30 ए जो है वो associate enterprise primary adjustment secondary adjustment, 30 B जो है वो तुम्हारा 94 बी से उसको कनेक्ट करके ऐसे आप याद रखेंगे करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में आप जो है 32 याद रख सकते हैं। 32 क्या होता है मैं बताऊं, 32 जो पुराना अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कितना है, पुराने ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस कितने हैं, स्पेकुलेटिव बिजनेस के लॉसेस कितने हैं, उसके बाद में स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉसेस कितने हैं, वो सब आपको यहां पे आएंगे। तो आपको ऐसे याद रख सकते हैं ना, 32 तो अपने यहाँ डेप्रिसिएशन होता है इनकम में, इनकम टैक्स में 32 इज डेप्रिसिएशन, तो अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन 32 में आएगा। तो unabsorbed depreciation as well as brought forward losses वगैरह है वो तुम्हारे क्लॉज नंबर 32 में आएंगे। तो इतने से जो क्लॉज है ना वो अगर आप थोड़ा सा ऐसे दिमाग लगाओगे, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करोगे तो आपको हो जाएगा करके, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बोला अभी तक, जो मैंने आपको क्लॉज बताया जो आपको याद रखने की कोशिश करनी है, सेक्शन, अ, क्लॉज नंबर थर्टी, अ, सॉरी, 17 खतरा, 17 में खतरा कौन सा स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू वाला करके, ठीक है। अठी-, एटीन, 18 की एज में क्या हो जाता है, आप ब्लॉक हो जाते हो, कहीं कुछ एडिशन होता है, कोई आती है कोई जाती है, डिलीशन होता है करके, ठीक है। तो ब्लॉक से रिलेटेड 18, 18 के बाद 21 की एज में आप बिगड़ जाते हो, बिगड़ जाते हो मतलब डिसअलाउड हो करके, ठीक है। कहां कहां बिगड़ जाते हो, तो यहाँ पे 21 में एक तो बी याद रखना, बड़े बड़े पेमेंट होते हैं उसमें टीडीएस काटना पड़ता है। उसके बाद में तुम्हारा 21 D in a single day single person को अगर आप थर्टी, सॉरी, 10,000 से ज्यादा का कैश में पेमेंट करते हो वो डिसअलाउड हो जाएगा 21 डी में। उसके बाद में आप याद रखोगे ट्वेंटी, अ, सॉरी, थर्टी ए करके, थर्टी, थर्टी में आपको थर्टी ए थर्टी बी याद रखना है। 30 का मतलब इंटरनेशनल टैक्सेशन 30 मार्क्स का आता है, थर्टी ए जो है वो थर्टी ए प्राइमरी सेकेंडरी एडजस्टमेंट और थर्टी बी जो रहेगा वो तुम्हारा नाइंटी फोर बी वाला है, वो आप याद रखोगे करके, ठीक है। चलिए इतना आप, और 32 जो है वो आपका अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन से रिलेटेड है, brought forward losses, speculative business का लॉसेस है एंड तुम्हारा स्पेसिफाइड बिजनेस का लॉसेस है, उससे रिलेटेड है। तो इतना आप याद रखोगे आपको समझ में आ जाएगा। चलिए तो अब अपन चलते हैं सीधे क्वेश्चंस पे और आपकी बुक में आ जाइए क्वेश्चंस पे और क्वेश्चन में कंपाइलर में अगला क्वेश्चन, आई थिंक हमने दो क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं। दो क्वेश्चन जो थे वो TAX AUDIT होती है या नहीं होती उससे रिलेटेड थे, वो हम कर चुके हैं। सीधा आ जाइए क्वेश्चन नंबर 3 पे और क्वेश्चन नंबर 3 क्या बोलता है देखिए। क्वेश्चन नंबर 3 जो है, आप बोलोगे यार सर ये तो इजी है, हमको आता है, क्लॉज नंबर के साथ आता है। तो देखिए X Limited is an Indian company paid interest of 95 lakh to the X INC, a non-resident associate enterprise in the previous year 23-24 on the loan borrowed from it. तो इंडिया का कंपनी है एक एक्स लिमिटेड, उसने क्या किया, इंटरेस्ट पे किया नॉन रेजिडेंट एसोसिएट एंटरप्राइज को प्रीवियस ईयर 23-24 में, और वो इंटरेस्ट कितना है, 95 लाख का है। और 95 लाख का जो इंटरेस्ट है वो उसने लोन लिया था उस पर पे किया अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज को। तो एक बात बताओ, एसोसिएट एंटरप्राइज को जब इंटरेस्ट पे करते हो तो वो उस पर कुछ अलाउ होता है, वो लिमिटेड होता है, थीन कैपिटलाइजेशन याद है, और थीन कैपिटलाइजेशन का फंडा लग जाता है 94 बी इनकम टैक्स की सेक्शन है, और इसके लिए रिपोर्टिंग अगर होगा तो क्लॉज नंबर कौन सा रहेगा, 30 बी इंटरनेशनल टैक्सेशन और 94 बी एंड 30 बी, याद आ गया क्लॉज नंबर। हाँ, अब इन्होंने क्या देखा आगे, X Limited also obtained a loan of 5 crore at the rate 10% per annum on 1/4/2023 from YINC, a foreign company, in which it hold 20% voting power. अब एक बात बताओ, इन्होंने एक और फॉरेन की कंपनी है उससे लोन लिया 5 करोड़ का 10% की रेट से, तो उसका जो इंटरेस्ट रहेगा वो कितना होगा, 50 लाख रुपए होगा। लेकिन उसमें उनका 20% का होल्डिंग है, 20% का होल्डिंग है तो वो एसोसिएट एंटरप्राइज नहीं है। लेकिन वाई आई एन सी जो इनकी एसोसिएट एंटरप्राइज है, मींस एक्स लिमिटेड की एसोसिएट एंटरप्राइज वाई आई एन सी है, सॉरी एक्स आई एन सी है, एक्स लिमिटेड की एसोसिएट एंटरप्राइज एक्स आई एन सी तो है ही है, इन्होंने लोन लिया वाई आई एन सी से तो वाई आई एन सी एसोसिएट एंटरप्राइज नहीं है, लेकिन X I N C deposited 2 crore with the Y I N C. X I N C मतलब इनकी जो एसोसिएट एंटरप्राइज है उसने वाई आई एन सी के साथ 2 करोड़ रुपया डिपॉजिट किया है। Contended that the provision of section 94B are not attracted in this case. यहां पे जो कंपनी है वो बोल रही है कि यहां पे 94B प्रोविजन नहीं लगेगा। Since the interest paid to non-resident associate enterprise does not exceed the 1 crore in the previous year 23-24. The tax auditor is however of the opinion that the interest of 20 lakh, that is 10% of the 2 crore, has also be considered for the purpose of section 94B. X Limited contended that X INC has not deposited a corresponding and matching amount of 5 crore with the Y INC and hence the provision of section 94B not to be attracted in this case. Examine the reporting requirement if any of the tax auditor in this case. तो ये केस हुआ क्या बेसिकली, आपको मैं अगर यहां समझाने जाऊं तो देखिए, एक कंपनी है इंडिया की जिसका नाम है एक्स लिमिटेड। एक्स लिमिटेड की एसोसिएट एंटरप्राइज है that is the X INC. अब एक बात समझना, यहां एक्स लिमिटेड ने एक्स आई एन सी से लोन लिया है, उसका इंटरेस्ट 95 लाख है, ठीक है, वो समझ में आता है, कोई दिक्कत नहीं, और ये दोनों एसोसिएट एंटरप्राइज है, तो यहां पे बेटा, यहां पे तो लेकिन देखना पड़ेगा ना कि थीन कैपिटलाइजेशन वाली सेक्शन तभी लगती है जब इंटरेस्ट 1 करोड़ से ज्यादा है। अब हुआ क्या, ये एसोसिएट एंटरप्राइज ने क्या किया, एक अमाउंट डिपॉजिट करवाया है वाई आई एन सी के पास।
और वाई आईएनसी के पास उन्होंने जो अमाउंट डिपॉजिट कराया है वो कितना कराया है? X limited also obtain a loan of 5 crore from the Y INC. और ये वाई आईएनसी से यहां पे इन्होंने 5 करोड़ का लोन लिया है। सो 5 करोड़ का लोन लिया है इन्होंने किससे? वाई आईएनसी से। और एक्स आईएनसी ने किया क्या है? हाँ, एक्स आईएनसी डिपॉजिटेड 2 करोड़, इन्होंने यहां पे 2 करोड़ जो है वो डिपॉजिट किया है। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि एक बात बताओ, ये वाला जो लोन है वो तो एसोसिएट एंटरप्राइज वाला माना जाएगा, लेकिन आपको पता है मैंने आपको ट्रांसफर प्राइसिंग में ये बताया था कि अगर मान लो आप लोन किसी आउटसाइडर से लेते हो बट आपकी एसोसिएट एंटरप्राइज ने वहां पे कोई मैचिंग या कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट डिपॉजिट किया है, तो ये माना जाएगा कि आपने लोन एसोसिएट एंटरप्राइज से ही लिया है। और बेटा ये भी आ जाएगा, लेकिन इसमें एक डाउट ये है कि सर हमने जो लोन लिया है वो तो 5 करोड़ का लिया है और हमारी एसोसिएट एंटरप्राइज ने यहां पे जो डिपॉजिट किया है वो सिर्फ 2 करोड़ का किया है, यहां मैचिंग अमाउंट तो नहीं है, यहां कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट तो नहीं है करके, ठीक है, यहां मैचिंग अमाउंट नहीं है, कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट नहीं है, बिकॉज आप लोन ले रहे हैं 5 करोड़ का, उसने जो डिपॉजिट किया है वो 2 करोड़ का किया है, तो यहां पे मैचिंग अमाउंट नहीं है, कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट नहीं है, यहां क्या करेंगे? तो एक बात समझना, यहां पे ये तो असेसी बोलता है कि मैचिंग अमाउंट नहीं है, बट ऐसा सीए बोल सकता है कि नहीं नहीं यार इसमें 2 करोड़ तो मैचिंग है ना। आपको पता है मैंने आपको पढ़ाते टाइम ये बताया था कि यहां पे दो व्यू आ सकते हैं। एक व्यू अगर आप रिजिड इंटरप्रिटेशन लो और बोलो कि मैचिंग अमाउंट है ही नहीं, तो यहां पे इस वाले इंटरेस्ट जो है इस पे ये लगेगा ही नहीं 2 करोड़ पे। लेकिन दूसरा आप ये बोल सकते हो कि 5 करोड़ में 2 करोड़ तो मैचिंग है ना, तो एटलीस्ट 2 करोड़ पे तो आपका 94 बी लग जाएगा। ये एक दूसरा व्यू आता है। तो यहां पे एक बात बताओ, चार्टर्ड अकाउंटेंट के व्यू में और असेसी के व्यू में फर्क है, और जब भी फर्क आता है ना उसकी रिपोर्टिंग होती है। ये कंपनी है तो कंपनी की ऑलरेडी कहीं ना कहीं ऑडिट हो रही होगी करके, ठीक है। तो बेटा यहां पे थ्री सीए में रिपोर्टिंग करना पड़ेगा। थ्री सीए में एक तो वहां पे रिपोर्टिंग तो हो गई होगा, उसके साथ साथ में थ्री सीए में यहां चार्टर्ड अकाउंटेंट बताएगा कि मेरा व्यू ये है और क्लाइंट का व्यू ये है, तो ये बताना पड़ेगा। तो देखिए यहां पे आंसर कैसे दे रखा है। सबसे पहली चीज तो ये है कि relevant provision of the law, law का प्रोविजन क्या बोलता है, सेक्शन 94 बी को एज इट इज यहां पे कॉपी मारना है। उसके बाद relevant clause of the form number 3 CD, अभी मैंने बताया था ना। देखो एक बात बताओ, आजकल 30 मार्क्स का इंटरनेशनल टैक्सेशन, 30 बी 94 बी, तो 30 बी क्लॉज नंबर देखो यहाँ पे आ गया 30 बी करके, ठीक है। उसके बाद में relevant paras of the guidelines note on the tax audit. Tax audit में ऐसा बोला हुआ है कि भैया अगर मान लो ऐसा कहीं पे भी होता है करके, ठीक है, ऐसा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, डिफरेंस, क्योंकि यहां डिफरेंस ऑफ ओपिनियन का क्वेश्चन है, असेसी अलग बोल रहा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट अलग बोल रहा है, तो उसका रिपोर्टिंग आपको थ्री सी ए फॉर्म में करना पड़ेगा, थ्री सी ए या थ्री सी बी में करना पड़ेगा। और यहां कंपनी है तो कंपनी के केस में थ्री सी ए फॉर्म फाइल होगा, तो थ्री सी ए में चार्टर्ड अकाउंटेंट उसको क्लियरली लिखेगा करके, ठीक है, उसको लिखना पड़ेगा। तो इसका आंसर है वो आप एक बार रीड कर लीजिए, और अगर कुछ डाउट है तो आप मुझे पूछ लीजिएगा, बट कोई डाउट नहीं आएगा, ढंग से इसको रीड करिए। मैं दो तीन मिनट का टाइम देता हूं, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 है उस पर चले जाइए, आप लोग रीड करिए।
यस पीपल, तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 4 पे और देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोलता है। सो क्वेश्चन नंबर 4 है वो बोलता है ABC limited is engaged in the transportation of the building material. तो एक कंपनी है जिसका नाम है एबीसी लिमिटेड और एबीसी लिमिटेड एंगेज्ड है in the transportation of building material and transportation of goods to the contractor. तो बेसिकली ये लोग क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट का काम करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स और carriage by any mode other than railway is covered in the contract, contract में आता है। It made the payment of for hiring the dumper for the this purpose and the company has not deducted the tax at source on the ground that since the payment was for the transportation of the goods and not renting out the plant and machinery equipment, such payment could not be termed as rent paid for use of the machinery under section 194I and hence no tax was deductible at source. अब एक बात समझो, ये जो ट्रांसपोर्टर है इसने क्या किया, किसी दूसरे ट्रांसपोर्टर को सब कॉन्ट्रैक्ट दिया और दूसरे ट्रांसपोर्टर को बोला, उससे क्या किए उसने डंपर और टिपर है वो हायर किए और उसको बोला कि चलो ये ट्रांसपोर्ट करो। ऐसा पता है टीडीएस में केस लॉ है और टीडीएस में केस लॉ अगर आपको याद रहेगा तो उस केस लॉ का जो नाम है that is I think Mahalakshmi transporter, ऐसा कुछ नाम था केस लॉ का।
और उस केस लॉ का जो नाम था उसके बेसिस पे यहाँ पे इन्होंने क्या किया, यहाँ पे या महालक्ष्मी ट्रांसपोर्ट कंपनी करके, ठीक है, वो केस लॉ का नाम है। तो इन्होंने को टीडीएस काटना चाहिए था 194 सी में, बिकॉज अगर मान लो आपने डंपर टिपर है किसी को आपने सब कॉन्ट्रैक्ट दिया तो सब contract covered in the contract, तो उस पर टीडीएस काटना चाहिए था, बट इन्होंने टीडीएस नहीं काटा। ये लोग बोलते हैं कि हमने थोड़ी प्लांटेड मशीनरी भाड़े पे लिया है तो रेंट होता तो टीडीएस काटते, वैसा। The tax auditor is, however, of the view that the transaction being in the nature of contract for the shifting of goods from one place to another would be covered under the work contract. यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑडिटर बोल रहा है कि ये वर्क कॉन्ट्रैक्ट में आएगा, इस पे टीडीएस कटना चाहिए। Thereby attracting the provision under section 194C, he relied upon the Gujarat High Court ruling, that is CIT uh, versus Shri Mahalakshmi Transport Company 2011, so and so uh, ITR number. What is the reporting responsibility of the tax auditor in such a case and the consequent ethical implication and examine? तो एक बात बताइए, पहली चीज तो यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट सही है, बिकॉज चार्टर्ड अकाउंटेंट यहाँ पे बिलीव कर रहा है एक केस लॉ पे, और ये केस लॉ जो है, ये केस लॉ ये बोलता है कि भैया गुजरात हाईकोर्ट का केस लॉ है, वो बोलता है कि अगर आप मान लो कोई डंपर टिप्पर भाड़े पे लेते हो, सब कॉन्ट्रैक्ट है, तो उसमें 194 सी में टीडीएस कटना चाहिए, बट यहाँ पे असेसी बोलता है कि टीडीएस नहीं कटेगा। तो पहली चीज तो यहाँ टीडीएस नहीं काटा उसकी रिपोर्टिंग जाएगी, और टीडीएस नहीं काटता उसकी रिपोर्टिंग कहाँ जाती है? एक बात बताओ, डिसअलाउड होगा खर्चा, और डिसअलाउड कहाँ जाता है? 21 ईयर के जब आप हो जाते हो तब आप बिगड़ जाते हो, वहां डिसअलाउड होगा। तो 21 बी बड़े बड़े पेमेंट करते हो वहां टीडीएस काटना चाहिए, तो 21 बी में इसकी रिपोर्टिंग होगी एक तो। उसके साथ साथ में यहां पे देखिए दोनों का दोनों अलग अलग चीजें बोल रहे हैं, तो उसका आपको थ्री सी ए जो फॉर्म रहेगा उसमें यह बताना भी पड़ेगा। थ्री सी ए फॉर्म में यह बताना पड़ेगा कि एसएससी ने यहां पे टीडीएस नहीं काटा। एसएससी का कहना है कि वो प्लांटेड मशीनरी जो है वो भाड़े पे थोड़ी ले रहा है, लेकिन ये सब कॉन्ट्रैक्ट में आता है, टीडीएस काटना चाहिए, ये ऑडिटर का कहना है। तो दोनों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको वहां पे थ्री सी ए फॉर्म में चार्टर्ड अकाउंटेंट बताएगा। तो देखिए क्या दे रखा है। सबसे पहले clause number 34 A of the form three C D, the tax auditor is required to report whether the assessee is required to deduct TDS and collect the TCS और नॉट। तो पहले एक चीज समझना, एक क्लॉज नंबर होता है 34A करके, और 34A में यह बताया जाता है कि टीडीएस आ रहा है या नहीं आ रहा है, और आ रहा है तो टीडीएस काटा है या नहीं काटा है तो लाइक टाइम पे जमा कराया है नहीं, लेट जमा कराया तो इंटरेस्ट कितना होगा, वो सब रिपोर्टिंग 34A में होती है। आगे क्या दे रखा है कि if yes to furnish the detail mention there under while answering the issue of applicability of provision of chapter 17B, a number of debatable issue may arise before the assessee as well as the tax auditor. Now the tax auditor may have the difference of opinion with regard to the applicability of provision of TDS TCS on a particular payment. In such a case, the tax auditor has to report the difference of opinion appropriately as an observation in the para 3 of the 3C, uh, 3CA. तो 3CA में यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट को बताना पड़ेगा कि ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन यहाँ पे आ रहा है।
This requirement is contained in the guidelines note of the tax audit. Now also in the clause number 21B, in the form 3CD, the amount inadmissible means disallowed under section 40 clause A sub clause 1A has to be mentioned. But अगर ऐसा नहीं करते हैं तो क्या होगा, ऑडिटर है वो गिल्टी प्रूफ होगा, और गिल्टी प्रूव होता है वो कौन से clause number 7 of the part 1 of the second schedule of the chartered accountancy act 1949 में। और ये आपने कहां पढ़ा होगा, ऑडिट टॉपिक में पढ़ा होगा, ऑडिट सब्जेक्ट में पढ़ा होगा, तो ऑडिट में ये पढ़ा होगा। तो देखिए क्या दे रखा है, in case of the tax auditor does not comply with the reporting requirement, अगर उसने ये रिपोर्टिंग नहीं किया under this clause, then fail to mention the difference of opinion appropriately as an observation in para 3 of the form C 3CA, then clause number 7 of the part 1 of the second schedule of the Chartered Accountant Act 1949 for non-exercising the due diligence may be invoked. तो वहां पे वो गिल्टी प्रूव हो सकता है। और वहां पे आपकी प्रोफेशनल एथिक्स याद करिए, प्रोफेशनल एथिक्स आपने पढ़ा था, वहां पे तुम्हारा ये clause number 7 of the part 1 of the second schedule of the Chartered Accountancy Act 1949 है, वो आपका लग सकता है करके। You got my point और नॉट? यस। चलिए अब आप एक काम करिए, क्वेश्चन नंबर 5 को एक बार रीड करिए। चलिए डन। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 5 क्या बोलता है देखिए, A search was conducted under section 132 of the Income Tax Act 1961 in case of the LMN Jewelers Private Limited, a gold jewelry retail chain on 28 Feb 2023. तो हुआ क्या, 28 Feb 2023 को एक कंपनी है LMN Jewellers Private Limited जो कि ज्वेलरी में डील करते हैं, वहां पे रेड हो गई इनकम टैक्स की under section 132 is related to the raid.
As part of the post search inquiries, search के बाद में कुछ इंक्वायरी हुई, उसमें पता चला data from the billing software was analysed. Analyse किया डेटा बिलिंग सॉफ्टवेयर से उन्होंने, बिलिंग सॉफ्टवेयर मान लो टेलीवैली फॉलो कर रहे होंगे, उसको एनालाइज किया तो पता चला इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कि on the analysis of this data it was found that the company was involved in the violation of section 40A subsection 3। Company ने वहां पता चलता है यहां पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कि कंपनी ने वायलेशन किया है सेक्शन 40A 3 का, मींस 10,000 से ज्यादा का कैश में पेमेंट किया है in a major way to the tune of 20 crore in the purchase of old gold. तो पुराना जो गोल्ड खरीदा उसमें यहां पे कंपनी ने वायलेशन किया है सेक्शन 40A 3 का, मीन सिंगल डे में सिंगल पर्सन को कैश में पेमेंट किया है। लेकिन हुआ क्या, आगे क्या दे रखा है, in order to verify the finding culled from the digital data, some of the customer whose whereabouts were available from the computer record were contracted and their statement were recorded under oath. तो यहां पे क्या हुआ कि जैसे ही सॉफ्टवेयर से डेटा मिला, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कुछ कस्टमर को कॉल लगाया, कस्टमर से लाइक वेरीफाई किया, कॉन्टैक्ट किया और उनके स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए और स्टेटमेंट उसको ओथ पे लिया और पता चला, क्या पता चलता चला कि this customer admitted under the oath that they had sold old gold and received the amount all exceeding 10,000 in cash. यहां कस्टमर ने भैया एडमिट कर लिया कि यस हमको 10,000 से ज्यादा कैश में पेमेंट मिला था ओल्ड गोल्ड सेल करने से। The fact which emerged from the inquiry is that LMN Jewelers Private Limited purchased the old gold and make the payment of this purchase in cash even if they exceed the 10,000 rupees. However, the tax auditor has mentioned yes in response to the statement in subclause A of the clause number 21D on whether the expenditure covered under section 40A3 read with rule 6DD were made by account pay check drawn on bank account or account pay bank draft or not. अब एक बात समझना, एक आपका जो क्लॉज होता है 21D और 21D में D का मतलब मैंने बोला था ना in a single day to a single person more than 10,000 से ज्यादा पेमेंट किया है, cash like account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system से ही किया है या नहीं किया, वायलेशन हुआ या नहीं हुआ, उसका वहां पे बताना पड़ता है। तो यहां चार्टर्ड अकाउंटेंट ने जब ऑडिट किया था तो उसने तो उसमें लिख लिया कि yes all payment made by the account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system. तो यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट ने अपना सही से ड्यू डिलीजेंस है वो नहीं किया, इससे पता चलता है अभी तक। ठीक है, आगे क्या दे रखा है, The tax auditor submitted that the standing instruction was given by the management of the entity to the employees to make the payment above 10,000 only through the account pay check and bank draft or other permissible electronic mode. And the copy of this instruction were verified by him. He further submitted that he had also taken the representation from the management that net payment in the cash to any person in a day did not exceed 10,000. Also, he mentioned that the test check conducted by him did not reveal any violation. अब देखो चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या बोल रहा है ऑडिट करते टाइम कि हमने तो देखा था कि भाई मैनेजमेंट ने अपने एम्प्लॉयज को एक ऑडिट इंस्ट्रक्शन दे रखा है कि जितने भी पेमेंट टेन थाउजेंड से ज्यादा होंगे वो अकाउंट पे चेक से होंगे, हमने वो इंस्ट्रक्शन देखा है। उसके साथ साथ इन्होंने मैनेजमेंट से पूछा तो मैनेजमेंट ने भी बोला कि भाई जो है हमने तो ऐसा कोई वायलेशन नहीं किया है। उसके बाद चार्टर्ड अकाउंटेंट बोलता है मैंने कुछ टेस्ट चेक भी किए और टेस्ट चेक में पता चला कि ऐसा कोई वायलेशन नहीं है। Examine the ethical implication in this case and the consequence thereof. एक बात बताओ, यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट को ढंग से वेरीफाई करना चाहिए था, बिकॉज यहां छोटा अमाउंट नहीं है। आप देखोगे 20 करोड़ रुपए के ऐसे पेमेंट है जो 10,000 से ज्यादा है और कैश में पेमेंट किए हैं। तो देखिए यहां एथिकल जो है, यहां पे एथिकल जो इंप्लीकेशन क्या रहेगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट को क्या करना चाहिए था, उसने क्या चीजें गलत की और उसकी वजह से क्या उसको प्रोफेशनल एथिक्स, एथिक्स में मिसकंडक्ट उसको डिक्लेयर कर सकते हैं या नहीं करके, ठीक है। तो कुल मिला के इसका जो आंसर रहेगा, इसका आंसर आपका आधा आंसर है वो ऑडिट से रिलेटेड है, आधा इनकम टैक्स के प्रोविजन यहाँ पे एक्सप्लेन करके और आईसीआई ने इसका आंसर दे रखा है। तो देखिए आईसीआई ने क्या दे रखा है, सबसे पहले सेक्शन फोर्टी ए थ्री को समझाया। तो जब भी आप आंसर करते हो ना, एक चीज ध्यान रखना, इनकम टैक्स में whenever you answer of any question first try to write the provision and try to write the provision in your own wording. There is no need to There is no need to write the direct language, आपको ओन वर्डिंग में लिखना है करके, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, As per section 40A subsection 3, where the assessee incur any expenditure in respect of which payment or aggregate of payment made to a person in a day otherwise than by way of account pay check drawn on a bank or by way of the account pay bank draft or use of electronic clearing system through bank account or any other prescribed electronic mode more than 10,000, then such expenditure shall not be allowed as deduction. Now 21D of the Form 3CD required the tax auditor to the report on the basis of examination of the books of accounts and other relevant document and evidences whether the expenditure covered under section 40A subsection 3 read with the rule number 6DD, that is exception of cash payment के जहां कैश पेमेंट कर सकते हो, made by account pay check drawn on a bank account or account pay bank draft, if not furnish the detail mentioned there under, namely date of payment, nature of payment, amount, etc., etc. The guidelines note of the tax audit issued by the ICAI. अब आईसीआई ने इसमें TAX AUDIT से रिलेटेड एक गाइडलाइंस नोट इशू किया हुआ, उसमें क्या दे रखा है, that there may be a practical difficulty in verifying the whether the each payment is made through account pay check, bank draft, ECS or other prescribed electronic mode. Where the reporting has been done on the basis of certificate of assessee, the fact has to be reported as an observation in para 3 of the form 3CA. यहाँ आईसीआई का जो गाइडलाइंस नोट है वो क्या बोलता है, आईसीआई का गाइडेंस नोट ये बोलता है कि भाई अगर मान लो आप जो मैनेजमेंट ने बोला है, सर्टिफिकेट दिया, उस सर्टिफिकेट के बेसिस पे अगर आप कंक्लूजन पे पहुंच रहा है कौन, चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो उसको फॉर्म थ्री सी ए में ये लिखना पड़ेगा। फॉर्म थ्री सी ए का जो पैरा 3 रहेगा उसमें ये लिखना पड़ेगा कि मैं मेरे कंक्लूजन पे पहुंचा हूं, वो उनके सिर्फ उन्होंने जो बोला उसके बेसिस पे पहुंचा हूं, ऐसा फॉर्म थ्री सी ए में लिखना पड़ेगा। अब आगे क्या दे रखा है, The tax auditor is required to point out in the tax audit report the violation of provision of section 48(3 thereof involving expenditure to a person in a day exceeding 10,000 otherwise than by account pay check, account pay draft or any other electronic mode. However, in this case, the tax auditor has certified that there was no such instances. Tax auditor ने बोला तो क्या, क्या कैश में पेमेंट तो किया ही नहीं है। Though such instances aggregated to the large quantum of the 20 crore, बल्कि violation 20 crore का है। Tax auditor should have considered the nature of business, that is jewelry business of the assessee, and accordingly undertaken necessary check to verify whether there is a cash payment in violation of section 48(3 or not. He should have made use of audit tools which were available to find out such payment, uh, expeditiously and accurately where the data is voluminous. तो उसको क्या करना चाहिए था, कुछ ऑडिट टूल्स यूज करने चाहिए थे और उसके बेसिस पे वो पता कर सकता था कि पेमेंट्स है वो कैश में हुए हैं या नहीं हुए। In this case, considering the nature of business of assessee, namely jewelry business, the onus was on the tax auditor to verify same before reporting in the form 3CD. Mere reliance on the certificate issued by the management is not accept-, acceptable in such a cases. Also, even in case where the reporting has been done on the basis of the certificate of the assessee, the fact has to be reported as an observation in para 3 of CA, which he failed to do so. देखो, अगर मान लो उसने मैनेजमेंट के सर्टिफिकेट को ध्यान में रखते हुए अगर उसी पे रिलाई किया है तो उसको थ्री सी ए में अपने ऑब्जर्वेशन और डिफरेंसेस में लिखना चाहिए था, वो उसने नहीं लिखा, वो फेल हो गया। तो इस पर्टिकुलर केस में आपका clause number 7 8 of the part 1 of the second schedule of the chartered accountancy act, उसमें उसको जो है वो इन्वोक करेंगे और मिसकंडक्ट हो सकता है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, 10, In this case, the tax auditor has failed to exercise the due diligence in the conduct of the professional duties. He had also failed to obtain sufficient information which is necessary for expression of the opinion. On the account of such failure, clause number 7 and 8 of the part 1 of the second schedule to the Chartered Accountancy Act 1949 may be invoked. वहां पे CA Act 1949 है, वो इन्वोक हो सकता है करके। You got my point or not? Yes. Now question number 6 पे आइए, and I think question number 6, अच्छा उसके बाद 7 और है, 6 एंड 7। तो क्वेश्चन नंबर 6 क्या बोलता है देखिए, क्वेश्चन नंबर 6। तो ये क्वेश्चन जो था ना ऊपर वाला, ये एक लाइक ये केस सिनेरियो में भी दे रखा है। यहाँ पे जो केस स्टडी में आपको 5 बताने वाला हूं, उसमें भी एक जो केस स्टडी है वो इसी वाले मैटर पे है करके, ठीक है। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 6 क्या बोलता है, X Y Z and company is a firm, एक पार्टनरशिप फर्म है, engaged in the interior decoration business, interior decoration business में है। Employed 20 new employee on 1/4/2022 on the monthly salary of the 25,000। तो 25,000 मंथली सैलरी पे उन्होंने एम्प्लॉय हायर किए, कितने, 20 न्यू एम्प्लॉय हायर किए, बिजनेस कर रहे हैं।
और उनकी जो 25,000 सैलरी है to be paid by the account pay cheque, वो अकाउंट पे चेक से पे किया है। In addition each employee was entitled to 10% employer contribution to the recognized provident fund. इसके साथ साथ में भैया employee was entitled for 10% of the employer contribution. Employer RPF में कंट्रीब्यूट करता है 10% सैलरी का। The employee were also entitled to the transport allowance of the 3000 per month paid in cash. ये ट्रांसपोर्ट allowance है वो कैश में पे किया है उन्होंने along with the salary है, सैलरी के साथ साथ। The gross total income of the company including the profit and loss, uh, profit and gain from business is 62 lakh. तो 62 lakh PGBP का इनकम है, ग्रॉस टोटल इनकम है। The firm claim deduction under section 80 double J double A, उन्होंने डिडक्शन ले लिया of rupees 18 lakh being the 30% of the 60 lakh. 60 lakh का 30% उन्होंने 80 double J double A, double J double A बता जा मत आ, जा मत आ करके, ठीक है। तो अपन बोलते थे ना जा मत आ, तो जा मत आ जो है डबल जे डबल ए 30% उन्होंने डिडक्शन ले लिया। 20 न्यू एम्प्लॉय का उन्होंने 25,000 का सैलरी लिया 12 मंथ का, और उसके बेसिस पे उन्होंने ले लिया। On the basis of the report of chartered accountant issued in the form 10DA, CA ने यहां ऑडिट किया। The same chartered accountant was also the tax auditor of the firm. वही चार्टर्ड अकाउंटेंट टैक्स ऑडिटर है। The chartered accountant contended that the emoluments do not include the employer contribution to PF. Also, the cash payment were not to be considered as additional employee cost for the purpose of section 80 double J double A. Hence, only 25,000 per month per employee paid by the account pay check has to be treated as additional employee cost, since the same does not exceed the limit of 25,000 per month and the employee have been employed for the more than 240 days in a previous year 22-23. The employees would qualify as additional employee for the purpose of deduction under section 80 double J double A for the assessment year 23-24. Is his contention is correct and examine the ethical implication in this case. तो देखो इसमें हुआ क्या, बेसिकली एक पार्टनरशिप फर्म है, बिजनेस करती है, उन्होंने क्या किया, कुछ नए एम्प्लॉय रिक्रूट किए, नए एम्प्लॉय रिक्रूट किए, उनका मंथली सैलरी 25,000 है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन और है आरपीएफ में, एंड उसके साथ साथ में 3,000 रुपया उनको ट्रांसपोर्ट अलाउंस और दे रहे हैं जो कि कैश में दे रहे हैं। इन्होंने क्या किया, डिडक्शन ले लिया एटी डबल जे डबल ए। पहली चीज तो क्या इनको डिडक्शन मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, अगर नहीं मिलना चाहिए तो क्यों नहीं मिलना चाहिए करके, ठीक है, इसको लेके आपको बताना है। तो पहली चीज अगर आप एटी डबल जे डबल ए याद करोगे तो उसमें यह लिखा था कि अगर आपकी ऑडिट होती है तो आप जो है एटी डबल जे डबल ए का डिडक्शन ले सकते हैं, बट उसमें कुछ कंडीशंस थी। कंडीशंस क्या क्या थी? पहली कंडीशन, किसी भी एम्प्लॉय का जो इमोल्यूमेंट्स है वो पर मंथ 25,000 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। एम्प्लॉय 240 डेज या उससे ज्यादा काम करना चाहिए, बट 240 डेज की जगह 150 आ जाएगा। अगर मान लो वो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अपैरल्स, लेदर या फुटवेयर में है तो वहां पे 150 डेज आ जाएगा इंस्टेड ऑफ द 240 डेज।
उसके बाद में एक और चीज अपन ने वहां पे देखी थी कि वो एम्प्लॉय आरपीएफ में पार्टिसिपेट करना चाहिए, तो वहां पे कुछ कंडीशंस थी, वो कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो उस पर, और एक और कंडीशन ये थी कि कैश में पेमेंट नहीं करना है करके, ठीक है। अब एक चीज समझना, यहां पे सैलरी तो पच्चीस हजार है, उसके साथ साथ में एम्प्लॉयर का एक टेन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है आरपीएफ में, और एक तीन हजार का ट्रांसपोर्ट allowance और एम्प्लॉय को दिया जा रहा है। क्वेश्चन ये आता है सैलरी की डेफिनेशन में क्या-क्या आएगा, तो मैं बताऊं यहां सैलरी की डेफिनेशन जो है उस सैलरी की डेफिनेशन में एक तो पच्चीस हजार आएगा और दूसरा जो कैश में तीन हजार दे रहे हैं वो भी इमोल्यूमेंट्स तो है ही है ना। इमोल्यूमेंट्स का मतलब क्या होता है, जितना एम्प्लॉय को आप पे कर रहे हो करके, ठीक है, that is called your emoluments. तो यहां तो इमोल्यूमेंट्स कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट थाउजेंड हो जाएगा, और जब ट्वेंटी एट थाउजेंड हो रहा है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वाली कंडीशन तो आपकी सेटिस्फाइड नहीं हुई, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक ही होना चाहिए, यहां तो ट्वेंटी एट थाउजेंड हो गया, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को क्रॉस हो गया, तो यहां पे आपको एटी डबल जे डबल ए में डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए। तो यहां पे ऑडिटर ने गलत किया है करके, ठीक है, और अगर ऑडिटर ने गलत किया है तो उसकी वजह से क्या होगा कि आपका clause number seven of the part one of the second schedule of the chartered accountancy act nineteen forty nine में उसका जो है ये गिल्टी प्रूफ होगा करके, ठीक है, ऐसा वहां पे इन्वोक हो सकता है, ऐसे इसका आपको आंसर लिखना है। तो यहां पे आपको क्या लिखना है कि भैया पहली चीज डिडक्शन मिलना नहीं चाहिए था, बट उसने डिडक्शन दे दिया, और डिडक्शन से रिलेटेड जो है ना जो क्लॉज होता है थ्री सी डी में दैट इज थर्टी थ्री करके, ठीक है, थर्टी थ्री, जो थर्टी थ्री जो है ना लाइक, uh, क्या बोलते हैं थर्टी थ्री जो है वो डिडक्शन से रिलेटेड होता है। थर्टी थ्री को आप ऐसे याद रख सकते हो, देखो तीन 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 तिगाड़ा काम बिगाड़ा करके, ठीक है, तीन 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 मतलब थर्टी थ्री, थर्टी थ्री मतलब काम बिगाड़ा मतलब डिडक्शन करके, ठीक है। तो जितने भी डिडक्शन है टेन डबल ए के एज वेल एज चैप्टर सिक्स के जितने भी डिडक्शन है उसका रिपोर्टिंग क्लॉज नंबर थर्टी थ्री में होता है करके, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के थर्टी थ्री काम बिगाड़ा, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा करके, ठीक है। काम बिगाड़ा का मतलब यहाँ पे होता है कि डिडक्शन। अब बोलोगे कैसे कनेक्ट कर रहे हो आप करके, ठीक है, बट जैसा है वैसा मैंने किया। तो आप एक काम करिए, इस सॉल्यूशन को एक बार आप रीड करिए और रीड करने के बाद फिर आप अगले क्वेश्चन को रीड करिए, that is the question number seven. Read करिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन।
यस पीपल, डन। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आइए, और क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोलता है देखिए। The income tax department collected document from the ABC Bank which reveals that Messrs Alpha Travels and Consultancy Service, Alpha Travels basically, had remitted substantial amount abroad. तो यहां पे क्या हुआ कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कुछ डेटा कलेक्ट किया, डॉक्यूमेंट कलेक्ट किया बैंक से, और पता चला कि एक अल्फा ट्रेवल्स करके उन्होंने इंडिया के बाहर पैसा भेजा है। That is called foreign remittance. अब एक बात बताओ, अगर आपको याद रहेगा तो फॉरेन रेमिटेंस के केस में अपन वो 15 सीबी फॉर्म फाइल करते हैं ऑफिस में, अगर आपने देखा होगा तो, नहीं देखा तो आप ये समझिए, जब भी फॉरेन रेमिटेंस करते हैं तो उसमें एक फॉर्म फाइल करना पड़ता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, that is form number 15 CB करके। तो आगे देखिए क्या दे रखा है। The document collected include the form number 15 CB issued by the chartered accountant. Chartered accountant form number 15 CB issue करता है, जिसमें list of passengers, copy of their passport, date of travel and invoice raised by the foreign party है, वो सब डिटेल होती है फॉर्म नंबर 15 सीबी में। On inquiring from the passenger and verifying their passport, it is found that they did not travel abroad during the dates mentioned in the document. लेकिन पता चला जब पैसेंजर से बात की तो पता चला कि यार उन्होंने तो कोई ऐसा किया ही नहीं है, ट्रेवल वगैरह फॉरेन ट्रेवल किया ही नहीं है, उनका तो पासपोर्ट पे भी थप्पा नहीं है। तो कुछ फेक के फेक डॉक्यूमेंट के बेसिस पे चार्टर्ड अकाउंटेंट ने फॉर्म नंबर 15 सीबी इश्यू किया। अब आगे क्या दे रखा है, Further, the passenger denied any sort of the transaction with Alpha Travel. The department therefore concluded that the amount were remitted abroad on the basis of false invoices, false invoices and for wrong reason.
leading to the FEMA violation, and the Form 15CB issued by the chartered accountant facilitated such violation. During the 9-month period the in, uh, in question, the chartered accountant had issued 120 certificate in the form 15CB, approximately involved remittance of the 30 crore in the favor of the Alpha Travels. The chartered accountant submitted that he had issued the form 15CB based on the invoice produced by the company and verifying the KYC document of the signatory to the invoices. He, however, failed to bring on the record the invoices. He further submitted that since he was not the statutory auditor of the company, he did not examine the books of accounts before issue of Form 15CB and conduct due diligence of its business activity. He had charged 3000 per certificate. Mostly the fees was collected in cash only. Some part of the fees was credited in his bank account also. Examine the ethical implication in this case. Guys, ये practical life में ये बहुत केस होता है। बहुत सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट 15CB ऐसे फेक वाले इशू कर देते हैं एंड ऑल। तो उसको लेके अब देखो इसने ऐसा ही किया है करके, ठीक है। तो उसके बेसिस पे देखिए यहाँ पे आंसर में क्या दे रखा है। पहली चीज तो ये भैया गिल्टी होगा बंदा, जो आपका 7 और 8 of the part 1 of the second schedule of the chartered accountancy act 1949 है, वो इन्वोक हो सकता है यहाँ पे। तो देखिए क्या लिखा हुआ है आंसर में, form number 15CB is a certificate of an accountant wherein he certify that and he has examined the agreement between the remitter and the beneficiary requiring such remittance as well as the relevant document and books of accounts required for ascertaining the nature of remittance and for determining the rate of deduction of tax at source. Means वो ये बताता है, इसमें ये सर्टिफाई करता है कि मैंने दोनों पार्टीज के बीच में अग्रीमेंट है उसको देखा है, उसके साथ साथ में मैंने डॉक्यूमेंट्स देखे, उसके साथ साथ में मैंने बुक्स ऑफ अकाउंट्स देखे हैं, उसके साथ साथ में मैंने ये भी देखा है कि टीडीएस काटना है या नहीं काटना, वो वहां पे देखता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट को ये चीजें देखनी चाहिए और वो बोलता है कि मैंने ये देखा है। The chartered accountant certifying the form undertakes to have verified the agreement between the remitter and the beneficiary as well as the relevant document and books of accounts to ascertain the nature of remittance and determine the rate of TDS also. In this case, however, the chartered accountant mentioned that he had only verified the KYC of the signatory to the invoice and the invoices thereof. He had not only failed to justify as to how verification of invoice was considered as sufficient compliance for certifying the form, but also failed to bring on record that invoices. उसने invoices ही बता नहीं पाया। Thus, he failed to provide any basis on which he relied the issue the form number 15CB certificate to the company. And guys, on the account of such failure, clause number 7 and 8 of the part 1 of the second schedule to the Chartered Accountancy Act 1949 for failure to exercise the due diligence in discharging his professional responsibility and failure to obtain sufficient information may be invoke करके, ठीक है। तो गाइज ये तुम्हारे 7 क्वेश्चन है जो आईसीएआई ने दे रखे हैं। मुझे लगता है इस 7 क्वेश्चन में से क्वेश्चन आपको रिपीट हो सकता है, एक आधा क्वेश्चन जो है वो यहां से आ सकता है। और यहां पे आप देखना हमेशा इस क्वेश्चन में जब आंसर लिखोगे तो आंसर कैसे लिखोगे, पहले आप प्रोविजन इनकम टैक्स का लिख लो, दूसरा चार्टर्ड अकाउंटेंट ने सही से देखा है या नहीं वो लिख लो। अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है तो थ्री सी ए में दे दो। और तीसरा फिर आपको अपना जो चार्टर्ड अकाउंटेंसी एक्ट जो आपने प्रोफेशनल एथिक्स में पढ़ा हुआ है उसका रेफरेंस देके और आंसर को कंक्लूड करना है। तो आप देखोगे जितने भी अपन ने पांच क्वेश्चन किए इन सब में सिमिलर चीजें आपको देखने को मिलेगी। अब एक बात समझना, ये जो सात क्वेश्चन है इसके साथ साथ आईसीएआई ने यहां पे कुछ केस स्टडीज दे रखी है, बट केस स्टडी जो है ना वो दो तीन केस स्टडी तो सेम है जो क्वेश्चन अपन ने किए। जैसे आपका केस स्टडी नंबर फाइव है, ये वो लास्ट वाला जो अपन ने देखा ना, ये लास्ट वाला अभी जो मैंने आपको देखा करके, ठीक है, ये वही वाला है। उसमें क्या किया कि उसने जो फिफ्टीन सीबी जो फॉर्म है वो उसने इशू कर दिया, ये वो का वो केस है सेम करके, ठीक है, सेम केस है यहाँ पे आप अगर देखोगे ना। और इस केस स्टडी कैसे आईसीएआई ने दी है, पहले उन्होंने बोला इनकम टैक्स का प्रोविजन क्या बोलता है, second schedule of the chartered accountant का प्रोविजन क्या बोलता है, फैक्ट क्या था इस केस में, submission of the chartered accountant क्या हुआ और उसका कंक्लूजन क्या है, इसके बेसिस पे ये केस स्टडी है। मैं बताऊं ये सेम वैसी की वैसी है जो भी अपन ने लास्ट क्वेश्चन किया। आप देखोगे इसमें भी वही हुआ। अगर आप फैक्ट ऑफ द केस देखोगे, यहां पे दे रखा है white travels and consultancy service है, व्हाइट ट्रेवल्स, उन्होंने इंडिया के बाहर कुछ पैसा रेमिट किया था और पैसा रेमिट किया था बाहर से, उसने क्या किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट ने सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट चेक कर लिया और उसके बाद में उसने बाकी चीजें चेक नहीं की और उसने फॉर्म इशू कर दिया। तो यहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो गिल्टी होगा, और गिल्टी होगा तो उस पर्टिकुलर केस में या तुम्हारा part one of second schedule of the chartered accountant से एक्ट 1949 का क्लॉज नंबर सेवन एंड एट लग जाएगा। तो मैं बताऊं ना, ये जब केस स्टडी आप पढ़ोगे आपको लगेगा यार ये तो अपने पढ़ी हुई है कहीं ना कहीं, एकदम इजी इजी वाली है। तो ये वाला है, उसके ऊपर जो है वो एक केस स्टडी इससे रिलेटेड है, केस स्टडी नंबर फोर, ये आपको करनी है, मैं नहीं करने वाला। इसमें ये था कि अगर एक कंसर्न है, जैसे क्या होता है ये एटीआई, देखो एटीआईए, एटीआईबी वगैरह आजकल होते नहीं है, बट मैं बताऊं पहले एक सेक्शन हुआ करती थी, आजकल डिडक्शन नहीं मिलता, पहले मिलता था। यहां पे एटीआईई में पहले एक डिडक्शन मिलता था कि अगर आप मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में हो तो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में क्या होता था कि आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलता था टेन कॉन्जिक्यूटिव ईयर्स तक, दस साल तक कोई भी टैक्स भरने की जरूरत नहीं थी। ये आपको मिलता था टेन आईई में डिडक्शन। अब ये टेन आईई में डिडक्शन मिलता था। अब हुआ क्या, एक कंपनी जो है वो क्या कर रही थी बेसिकली, यहां पे दे रखा है कि एक company Alpha packaging service private limited Guwahati में है, और वो क्या कर रही थी, एट आईई का डिडक्शन ले लिया उसने। कौन से ग्राउंड पे उसने लिया कि लाइक वो क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे थे और मैन्युफैक्चरिंग में कुछ नहीं कर रहे थे। हिंदुस्तान यूनिलीवर जो कंपनी है उनके लिए जो पाउडर होता है वॉशिंग पाउडर, उस वॉशिंग पाउडर को छोटे छोटे पैक में डाल के बेच रहे थे, मतलब छोटे छोटे पैक में डाल के और यूनिलीवर को दे रहे थे, मतलब बड़ा कंटेनर आता था उसमें से पैकिंग करके बेच। तो क्या पैकिंग मैन्युफैक्चरिंग है या नहीं, उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन है। तो ये थोड़ा आप होमवर्क करिए, थोड़े जो ये केस स्टडीज है ये आप करिए तो आपको समझ में आएगा। तो इसमें आपको समझ में आएगा, यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने जो केस स्टडी दे रखा है उसमें केस स्टडी के बारे में दे रखा है, उसके बाद इनकम टैक्स के प्रोविजन क्या है, चार्टर्ड अकाउंटेंसी एक्ट के प्रोविजन क्या है, उसमें कौन सा फॉर्म है, और यहां पे लास्ट में जाके कंक्लूजन क्या रहेगा। तो ये आप करोगे ना दो तीन तो आपको और ज्यादा इसमें क्लैरिटी बैठेगी।
उसके बाद में ये जो है केस स्टडी नंबर थ्री, ये भी सेम वैसा का वैसा है, ये जो है ये भी सेम वैसा का वैसा है करके थोड़ा बहुत सिमिलर ही है, जिसमें फॉर्म नंबर टेन सीसीबी इशू होता है। उसमें क्या होता है, एटीआईए के केस में ये इशू होता है करके, ठीक है, कि अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी में हो और इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी में हो तो आपको क्या होता है, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलता है। आजकल नहीं मिलता, आजकल इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी थर्टी फाइव एडी में आ गया। पहले क्या होता था, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी एटीआईए में था और एटीआईए में क्या होता था कि एटीआईए में आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलता था। तो केस स्टडी नंबर जो थ्री है उसमें बेसिकली हुआ क्या था, अगर आप फैक्ट ऑफ द केस देखोगे तो उसमें आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली इसमें हुआ क्या था करके, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या हुआ था, XYZ and Company is a firm engaged in the developing, operating and maintaining a highway project. इन्होंने अपना रिटर्न इस डेट को फाइल कर दिया था एंड उन्होंने डिडक्शन ले लिया था अंडर सेक्शन एटीआईए। एटीआईए में डिडक्शन ले लिया और सीए का ऑडिट होता है, जब आप ये एटीआईए के वगैरह डिडक्शन लेते हो ना तो चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट कराना पड़ता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट ने ऑडिट कर लिया, ठीक है। ऑडिट करने के बाद हाउएवर अगस्त 2017 को चार्टर्ड अकाउंटेंट को पता चलता है कि इसका तो 10 साल पूरा हो गया, इनको तो डिडक्शन मिलना ही नहीं चाहिए। तो उस बेचारे ने क्या किया, वापस अपनी ऑडिट रिपोर्ट को विड्रॉ किया। तो उसने वापस अपनी ऑडिट रिपोर्ट को विड्रॉ किया और असेसी को बोला कि तुमको डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो इससे बेसिस ये केस लॉ है। तो ये आप जब पढ़ोगे तो आपको मजा आएगा, बहुत ही सिंपल सा केस लॉ है। और उसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या गिल्टी है या नहीं गिल्टी है, तो इसमें पता चलेगा कि चार्टर्ड अकाउंटेंट ने ऑडिट रिपोर्ट को विड्रॉ कर लिया बाद में, तो वो गिल्टी नहीं है। जब उसको पता चला ना कि असेसी को डिडक्शन ही नहीं मिलना चाहिए तो उसने अपनी ऑडिट रिपोर्ट को विड्रॉ कर लिया, तो वो नॉट गिल्टी है, वो प्रूव होगा करके, ठीक है। तो ये केस स्टडी दे रखी है। उसके बाद केस स्टडी नंबर जो टू है, अरे बाबू ये केस स्टडी नंबर टू है ना, ये तो सेम वो की वो है जो मैंने अभी आपको बताई थी, वो ज्वेलरी वाला। कि ज्वेलरी वाले के केस में क्या हुआ था पता है, ज्वेलरी वाले के केस में वो दस हजार से ज्यादा का ओल्ड गोल्ड खरीदा, उसका पेमेंट किया और वो चार्टर्ड अकाउंटेंट उसको देख ही नहीं पाया। और चार्टर्ड अकाउंटेंट ने वहां पे दे रखा है कि सब पेमेंट इसने तो अकाउंट पे ही चेक से वगैरह ही किए हैं। तो यहां चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो गिल्टी हो सकता है, क्योंकि आप अगर इसके फैक्ट देखोगे, फैक्ट वो के वो है कि सर्च कंडक्ट हुआ, सर्च में पता चला कि पीक्यूआर ज्वेलर्स है जो ज्वेलरी बिजनेस में है, उन्होंने थर्टी करोड़ का जो है वो गोल्ड खरीदा और उसका पेमेंट है वो कैश में किया, ये पता चला। तो यहाँ चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो गिल्टी हो सकता है करके, ठीक है। यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो गिल्टी होगा। तो आप यहाँ पे देखोगे कि क्लॉज नंबर सेवन और एट में यहाँ पे गिल्टी ऑफ प्रोफेशनल मिसकंडक्ट है वो होगा। तो कुल मिला के यहाँ पे ऑडिट और टैक्स है वो साथ में चल रहा है करके, ठीक है। तो ये केस स्टडी है। इसके बाद एक केस स्टडी नंबर वन है, ये आप खुद पढ़िएगा, बहुत ही सिंपल केस स्टडी है, कुछ नहीं है। तो आप ये पांच केस स्टडी को पढ़िए, सात क्वेश्चन करिए। मैं बता दूं आपके इनकम टैक्स के पेपर में, डीटी के पेपर में TAX AUDIT से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा वो आप इजीली हैंडल कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे एक बात बड़ी जरूरी है कि आपको साथ साथ में प्रोफेशनल एथिक्स का नॉलेज होना चाहिए और साथ में TAX AUDIT का नॉलेज होना चाहिए, तो आप अपने आंसर को अच्छे से फ्रेम करके लिख पाएंगे करके, ठीक है। चलिए, तो ये आपका TAX AUDIT का लेक्चर था। ज्यादा टाइम लगा नहीं, मेरे को लगा दो लेक्चर लग जाएंगे, बट जैसा क्योंकि ये इतना इजी इसके लिए हो पाया क्योंकि आपने वो सेक्शन पढ़ी हुई थी इनकम टैक्स में, अगर याद रहेगी तो आप फटाफट कनेक्ट कर पाए होंगे कि सेक्शन वो क्लॉज नंबर थर्टी ए में like primary secondary adjustment, thirty B में नाइन्टी फोर बी वाला, ठीक है, फोर्टी ए थ्री। तो अगर आपको वो इनकम टैक्स के प्रोविजन याद है तो आप फटाफट इसको कनेक्ट कर पाएंगे और इस टॉपिक को आप इजीली कर पाएंगे। एग्जाम के लिए इस टॉपिक का वेटेज रहेगा मेरे हिसाब से दो से तीन चार मार्क्स के करीब, सो दो से चार मार्क्स के करीब आपको पूछा जा सकता है करके, ठीक है। चलिए गाइस, तो आपका यही एक टॉपिक बाकी था अपने सिलेबस में, regular batch, fast track batch में TAX AUDIT से रिलेटेड एंड एथिकल कंप्लायंस से रिलेटेड। तो यहां पे आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है करके, ठीक है। चलिए, बाकी अभी आपके रिवीजन लेक्चर्स है, रिवीजन लेक्चर्स मैं आपको यूट्यूब पे डालने वाला हूँ, यूट्यूब पे आपको मिलने वाले हैं, तो रिवाइज करिए, अच्छे से पढ़िए और आपका टारगेट होना चाहिए मई 2024, नवंबर 2024, जब भी आप एग्जाम दे रहे हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में सीए को क्लियर करना। और मैं बता दूं, इंस्टीट्यूट अब सीए बनाना चाहती है, इंटरनल इंफॉर्मेशन से मुझे पता चला बहुत ज्यादा सीए चाहिए इंडिया में, बिकॉज सीए की नीड है, गवर्नमेंट को नीड है, बिकॉज बहुत बार ऐसा हो जाता है कि सीए की जगह बहुत सारी कंपनियां वो एसीसीए को भी हायर कर लेती है क्योंकि सीए मिल नहीं रहे हैं। तो यहाँ पे सीए है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करे, आईसीएआई करना चाहती है, आपको पास करना चाहती है, आपको पास होना है। तो बस आप अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगाइए और फटाफट आप पास हो जाइए, ठीक है। चलिए, तो अपन अब मिलेंगे यूट्यूब पे। बाकी all the best for your examination, अच्छे से आप एग्जाम दीजिए। और जो आपके एमसीक्यूज है, देखो इस बार आपको एमसीक्यूज है ना सर, आप बोलोगे एमसीक्यूज का प्रैक्टिस कैसे करें, तो पहली चीज तो मैंने एमसीक्यू का प्रैक्टिस आपको टेस्ट पेपर में कराया है, आपने देखा होगा जितने टेस्ट पेपर दिए हैं उसमें एमसीक्यू का प्रैक्टिस आपका हुआ। उसके साथ साथ में इस बार आईसीएआई ने क्या किया है, एमसीक्यू आपके पोर्टल पे दे रखे हैं। तो आप पोर्टल पे जाएंगे, B O S live dot com जो पोर्टल है करके, ठीक है, उस पे जाएंगे और उस पे जाने के बाद आप अपना लॉगिन करेंगे W R O, C R O, N R O number डाल के, और उसके बाद में वहां पे आपको CA FINAL वहां प्रैक्टिस करिए और प्रैक्टिस करके देखिए आपका कितने सही है कितने गलत है। जो टॉपिक कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप वहां प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन मैं भी ट्राई करूंगा कि आपको पीडीएफ फॉर्म में एमसीक्यूज है वो मैं आपको दे दूं करके, ठीक है। चलिए, सो आज के लिए इतना बहुत है। Thanks a lot people, see you after becoming CA। जैसे ही सीए बन जाओगे उसके बाद हम मिलने वाले हैं।